Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ class 11th की जो आपकी इलेक्टिव बुक है जिसका नाम है Woven Words, उसका chapter number 7 short story section में से स्टार्ट करने वाली हूँ मैं, जिसका नाम है glory at Twilight. तो glory at Twilight का मीनिंग समझाती हूँ पहले मैं। ग्लोरी का मतलब होता है something which is very beautiful, कोई चीज़ बहुत सुंदर है जो आपको बहुत अच्छी लगती है। एंड Twilight का मतलब है सायकाल का समय, यानी शाम का समय जब सूरज ढल जाता है और आसमान में सिर्फ सन की लाइट रह जाती है, हल्की हल्की ऑरेंजिश येलोइश कलर का स्काई रहता है, वो जो टाइम होता है 6:30 के आसपास, उसे हम कहते हैं Twilight. So let's read about our author now कि किसने ये चैप्टर लिखा है। तो Bhabani Bhattacharya is our author and the picture which you could see on my left hand side is mister Bhabani. इनका बर्थ ईयर 1906 में हुआ था और डेथ ईयर 1988 में हुई थी। He was one of the foremost Indian writers of fiction in English. तो फोरमोस्ट का मतलब क्या होता है? Important and famous. तो ये इंग्लिश राइटिंग, मतलब जो, जो इंग्लिश राइटर्स हैं उस इंग्लिश राइटिंग की इंडस्ट्री में ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट और काफ़ी फेमस राइटर थे और ये फिक्शन लिखते थे, यानी कि इमेजिनरी स्टोरीज लिखते थे। Won acclaim for his novel. Acclaim का मतलब क्या होता है? प्रेज, यानी कि तारीफ। तो उन्होंने बहुत ज़्यादा तारीफ पाई और कौन सी नॉवल के लिए, अपनी कौन सी किताब के लिए, जिसका नाम था सो मेनी हंगर्स, जो ईयर 1947 में पब्लिश हुई थी। Which presents a vivid picture of Bengal famine during World War II. तो इस बुक में क्या था, जब वर्ल्ड वॉर टू यानी विश्व युद्ध दो हुआ था, उस टाइम पे बंगाल में फेमाइन आया था, यानी कि भुखमरी, यानी स्केरसिटी ऑफ फूड की प्रॉब्लम आ गई थी। तो उस पूरी सिचुएशन को उन्होंने अपनी सो मेनी हंगर्स बुक में आ, उन्होंने पूरा इसमें बताया था। तो इस बुक के लिए इनको काफ़ी सारा आ, प्यार और प्रेज, तारीफ मिली थी। He won the Sahitya Akademi Award for Shadow from Ladakh. तो इनको शैडो फ्रॉम लद्दाख नाम की इनकी नॉवेल के लिए भी साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था ईयर 1966 में। He also wrote a number of short stories और इसके अलावा भी इन्होंने बहुत सारी short stories लिखी हैं। glory at Twilight, ये जो इन्होंने जो चैप्टर लिखा है, शॉर्ट स्टोरी लिखी है, is taken from the collection Steel Hawk and other stories. तो इनकी एक नॉवेल है, इनकी एक कलेक्शन ऑफ बुक्स है जिसका नाम है Steel Hawk and other stories. उसके अंदर एक छोटी शॉर्ट स्टोरी थी glory at Twilight, जिसको आज हम एक चैप्टर के समान या चैप्टर जैसे पढ़ रहे हैं। Okay, so today's lesson is all about, एक छोटा सा मैं ओवरव्यू दे देती हूँ। आज का जो लेसन है एक इंसान के बारे में है जिसका नाम है सत्यजीत।
ओके, सत्यजीत बैंक में एक क्लर्क है और सडनली एक दिन उसकी लाइफ में कुछ ऐसा होता है जिससे उसकी किस्मत पलट जाती है। जब वो बैठा हुआ था तो उसके सामने एक इंसान आता है एक चेक लेके कि भाई मुझे इसको एनकैश करा दो, यानी इस चेक में दो हज़ार रुपये, मुझे इसके बदले दो हज़ार रुपये कैश दे दो। सत्यजीत ने जब देखा तो उसको थोड़ा डाउट हुआ इंसान के हाव भाव और शेक करते हुए, हाथ हिलते हुए जब देखा तो उसने कहा ये तो झूठ लग रहा है। तो उसने इधर उधर से कंफर्म किया, पुराने रिकॉर्ड्स देखे तो उसको पता चला कि वो झूठ बोल रहा है। और जैसे ही उसने उसको पकड़ा सत्यजीत ने, तो पूरी जगह उसकी वाहवाही हो गई बैंक में और इससे उसका प्रमोशन हो गया कि उसने एक फ्रॉड इंसान को पकड़ा है बैंक में। तो क्लर्क से आज वो कौन है, मैनेजिंग डायरेक्टर बन गया अपनी बैंक में और उसने बहुत पैसा कमा लिया है, घर, दो गाड़ियाँ, सब कुछ, जिसमें एक गाड़ी उसकी, एक गाड़ी उसकी वाइफ की है। आज प्रेजेंटली उसका जो बैंक है वो कोलैप्स हो गया, यानी बैंक को बहुत लॉसेज हो गए, उसका बैंक खत्म हो गया, तो उसकी जॉब चली गई, जिसकी वजह से उसके सारे एसेट्स चले गए हैं, घर, गाड़ी, बंगला सब कुछ चले गए। तो आज सत्यजीत वापस वहीं पहुंच गया जहां से उसने स्टार्ट किया था, यानी जब वो एक बैंक के क्लर्क से पहले गांव में रहता था, गांव में उसने स्ट्रगल करके क्लर्क तक पहुंचा, फिर एक इसको लक मिल गया एक इंसान को पकड़ के, तो ये आज मैनेजिंग डायरेक्टर बन गया। इस तरीके से सत्यजीत ने जहां से स्टार्ट किया तो वापस वहीं पहुंच गया। तो इस बीच में सत्यजीत को एक इनविटेशन आता है, मतलब जब सब कुछ उसकी लाइफ में ख़त्म हो गया, पैसे चले गए, घर, गाड़ी, बंगला सब चले गया, इस इसके बाद सत्यजीत के पास एक गांव में रहने वाले, उसके गांव के रहने वाले एक चाचा जी का एक इनविटेशन आता है कि मेरी बेटी बीना की शादी है, प्लीज़ आइए और अपना बेनेडिक्शन यानी ब्लेसिंग दीजिए। अब ब्लेसिंग के नाम पे ही वांटेड मनी कि भाई आओ कुछ पैसे दे दो, मदद कर दो तो मेरी बेटी की शादी हो जाए। अब पहले भी उनकी कुछ बेटियां थी जिनकी शादी में सत्यजीत ने बहुत हेल्प करी थी, लेकिन इस बार तो उसके पास कुछ था नहीं, बट स्टिल अपना माइंड फ्रेश करने के लिए वो शहर से दूर चले गए अपने गांव में कि चलो कुछ दिन अच्छा लगेगा। अब वहाँ पे उन्होंने दो हज़ार रुपये मांग लिए उससे कि भाई डाउरी में, दहेज में दो हज़ार रुपये मांगे हैं लड़के वालों ने, दे दो। अब इसके पास तो कुछ नहीं, जेब में सिर्फ दो सौ रुपये थे। अब ये क्या करे, तो इसके पास गांव में एक अपना खुद का छोटा फिश पॉन्ड और एक छोटा घर था जो किराए पे इसने दे रखा था। अब इसने बोला यार मैं क्या करूँ अब, अब तो मतलब इसकी दो हज़ार रुपये चाहिए, मेरे पास कुछ है ही नहीं। अब वो बेचारे अंकल बहुत इसके सामने गिड़गिड़ाते हैं और बोलते हैं कि प्लीज़ मुझे पैसे दे दो। उसने दिया नहीं, लेकिन कहाँ से देगा, पैसे ही नहीं है। तो वो जाता है गांव के मनी लेंडर, यानी मनी लेंडर यानी जो आप, आप उसके पास कुछ गिरवी रखो और वो आपको पैसे देता है। तो गांव के मनी लेंडर हरीश के पास गए वो अंकल और उन्होंने हरीश ने कहा कि भाई मैं तुम्हें तभी कुछ दे सकता हूँ पैसे जब तुम कुछ मेरे पास गिरवी रखो यानी मॉर्टगेज करो। अब मॉर्टगेज करने के लिए तो अंकल श्रीनाथ के पास कुछ भी नहीं होता है। एंड then उसके बाद वो रिक्वेस्ट करते हैं सत्यजीत से कि प्लीज़ जो तुम्हारा गांव में जो तुम्हारे छोटा सा घर और फिश पॉन्ड है उसको तुम गिरवी रखो तो मेरी बेटी की शादी हो जाएगी। अब सत्यजीत के पास सिर्फ और सिर्फ ये पॉन्ड और ये घर ही बचा है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है, जो कि उसने अपनी वाइफ और अपने अभी अभी हुए पहले बच्चे के लिए उसने रखा था कि मैं अपने बच्चे के लिए तो कुछ रखूं। लेकिन क्योंकि इतना ज़्यादा हेल्पफुल नेचर था सत्यजीत का, उसने सब दे दिया अपना और फाइनली बीना की शादी होती है और फाइनली अब कुछ भी नहीं है सत्यजीत के पास। लेकिन इस सब के बाद भी उसको गांव वालों ने बहुत रिस्पेक्ट, बहुत आदर, सम्मान, ऑनर दिया और इसीलिए चैप्टर का नाम है ग्लोरी ऑफ Twilight. Twilight यानी शाम के समय जब अंधेरा हो जाता है, यानी जब उसकी लाइफ में अंधेरा हो गया, कुछ भी नहीं था, फिर भी ग्लोरी थी, फिर भी फेम थी उसके पास जो उसको गांव वालों द्वारा रिस्पेक्ट के तौर पे मिली। So this was all about the chapter and now let's begin with our explanation. The narrow, the slow narrow gauge Indian train with its awkward freak of an engine had a way of making unauthorized stops for no good reason. तो अब यहाँ पे स्टोरी ऐसे चल रही है कि जो सत्यजीत है वो ट्रेन में बैठा हुआ और गांव जा रहा है। तो बता रहे हैं कि जिस ट्रेन में बैठा है बैठा है वो काफ़ी स्लो चल रही है और वो नैरो गॉज है। नैरो गॉज यानी railway gauge which is narrower than the standard gauge, यानी जो पतली पतली रेलवे की जो ट्रैक्स होती है उसको हम कहते हैं नैरो गॉज। तो कहते हैं मैं उस नैरो गॉज इंडियन ट्रेन में बैठा हुआ हूँ जिसमें से ऑकवर्ड सडनली एक फ्रीक यानी अनयूजुअल, ऐसी कभी आवाज़ आती नहीं है, सडनली एक आवाज़ आई किसकी, ट्रेन की इंजन की। और क्यों आवाज़ आई? क्योंकि ट्रेन स्टॉप हुई एकदम, जब ब्रेक लगता है ट्रेन का तो एकदम आवाज़ नहीं आती, एकदम स्क्वीक की, वैसी आवाज़ आई। क्यों? क्योंकि ये जो ट्रेन है बार बार बिना ऑथराइज्ड ऑथराइजेशन के, यानी कि नॉट हैविंग ऑफिशियल परमिशन, यानी ट्रेन को ऑफिशियली परमिशन नहीं है लेकिन बार बार बिना किसी रीज़न की ट्रेन बार बार बीच में स्टॉप कर रही है और रुक रही है। और क्यों? फॉर नो गुड रीज़न, यानी कोई रीज़न नहीं है पर बार बार ट्रेन रुक रही है। बिटवीन फील्ड्स ऑफ कॉर्न, और कहाँ रुक रही है? यानी कॉर्न, यानी कॉर्न के खेतों में कभी बीच में रुक जा रही है ट्रेन, और at the foot of a village, या किसी विलेज के बिल्कुल फुट यानी जहाँ से विलेज चालू हो रहा है वहीं पे रुक जा रही है, कभी भी कहीं भी ट्रेन रुक जा रही है। It was said that the guard signalled a halt to pluck a pumpkin or ripe melons from its stem or to buy fistfuls of green gram from a peasant. Halt का मतलब क्या होता है? स्टॉप, रुकना। फिस्टफुल्स यानी मुट्ठी भर, as much as a person can hold in his hands, एक एक इतना जितना एक इंसान अपनी हैंड अपनी मुट्ठी में भर सकता है। तो क्यों बार बार ट्रेन रुक रही थी? जिस ट्रेन में बैठ के विलेज गांव जा रहा था सत्यजीत, ये बोला जा रहा था कि जो गार्ड है वो बार बार सिग्नल कर रहा था कि रुको रुको, क्योंकि उसको प्लक करना था, यानी ट्रेन के साइड में कोई स्टेम में से उसको दिख रहा था कि कोई पंपकिन, कोई कद्दू बड़ा राइप है, बड़ा रसीला कद्दू है, या राइप मेलन्स यानी खरबूजे बहुत अच्छे हैं, तो वो ट्रेन रोक दे रहा था सिर्फ वो खरबूजे और वो मेलन्स या पंपकिन्स यानी कि कद्दू लेने के लिए। और क्या खरीदने के लिए? जो जो गांव, जो ट्रेन के साइड में खेतों में छोटे छोटे पेजेंट्स यानी कि पुअर फार्मर्स जो बैठे रहते हैं, वो ग्रीन ग्राम यानी इस तरीके जो हरे चने होते हैं वो लेने के लिए, फिस्ट फुल्स यानी मुट्ठी भर उनसे लेने के लिए वो बार बार पूरी ट्रेन रुकवा रहा था। तो इससे काफ़ी ज़्यादा जो पैसेंजर्स बैठे हुए थे वो गुस्सा हो रहे थे ट्रेन में।
Some of the passengers grumbled and sat down with drawn brows, composing in their minds angry letters to authority और टू द प्रेस. तो जो कुछ पैसेंजर्स बैठे थे वो ग्रम्बल कर रहे थे, यानी चुपचाप बैठे थे और अंदर ही अंदर उनको गुस्सा आ रहा था। Complain about something in a silent way, ने शांत बैठे थे लेकिन बहुत गुस्सा आ रहा था और उनके ड्रॉन ब्रोस यानी जो उनकी आईब्रोज थी वो ऐसे हो गई थी गुस्से में। और अपने माइंड में वो कंपोज कर रहे थे, बना रहे थे कि एक बार बस हम गांव पहुंच जाएं तो हम लेटर लिखेंगे बड़ी अथॉरिटी को या जो ऑफिशियल लेटर्स हैं उनको देखेंगे या प्रेस वालों को हम लेटर लिखेंगे कि भाई ये सो एंड सो ट्रेन बेफालतू के लिए बार बार बीच में रुक रही है। बट अदर्स, लेकिन कुछ पैसेंजर्स ऐसा सोच रहे थे, लेकिन जो दूसरे पैसेंजर्स थे seized the chance to slip merrily out of the doors for a breath of air and a view of the green fields. Seized का मतलब क्या होता है? टुक एन अपॉर्चुनिटी। अगर आपने कोई अपॉर्चुनिटी ले ली है तो उसे हम सीज्ड कहते हैं। और मेरीली का मतलब क्या होता है? हैप्पीली, यानी खुशी, खुशी से। तो दूसरे पैसेंजर्स ने क्या किया, ये अपॉर्चुनिटी ले ली कि अरे वाह ट्रेन रुक गई है, कुछ पैसेंजर्स बाहर चले गए हाँ, हवा, हवा में सांस लेने के लिए, या जो खुले खुली ग्रीन फील्ड्स यानी खुले खुले जो ये मैदान थे उसमें का व्यू लेने के लिए, उसका मज़ा लेने के लिए कुछ पैसेंजर्स बाहर चले गए और कुछ अंदर ही अंदर बैठ के गुस्सा हो रहे थे, भाई बार बार ट्रेन रुक रही है। Satyajit languid on the cushioned bench now vacated by the other occupants, reached out for a cigarette, but on second thought withdrew his hand brusquely. Languid का मतलब क्या होता है? रिलैक्स्ड या फीलिंग लेजी, जो आराम से बिल्कुल आलस में लेटा हुआ है। तो जो सत्यजीत था वो अपनी कुशन्ड बेंच, कुशन वाली बेंच पे बैठा हुआ था, बहुत लेजी फील कर रहा था वो। वेकेटेड का मतलब क्या होता है? लीव या गेट आउट ऑफ प्लेस। फिर उसने भी अपनी जगह से उठा, अपनी सीट से उठा दूसरे ऑक्यूपेंट्स यानी दूसरे पैसेंजर्स के साथ और बाहर गया। फिर उसने अपनी सिगरेट निकाली, लेकिन ए, पहले उसने अपनी सिगरेट के डब्बे में हाथ डाला और एक सेकंड में ही ब्रूस्कली, ब्रूसली का मतलब क्विकली, फटाफट, फटाफट उसने अपना हाथ विड्रॉ कर लिया कि पहले सोच रहा था मैं सिगरेट पीऊँ, फिर उसने अपना हाथ एकदम पीछे कर लिया कि नहीं मुझे नहीं पीनी। That won't do, he told himself with a stern shake of his head. His smoke was rationed. Rationed का मतलब होता है लेसेंड यानी कम हो जाना। तो उसने फिर अपने आप से सिगरेट ना पीते हुए बोला कि नहीं, स्टर्न शेक ऑफ हेड यानी उसने खुद से ऐसे बोला कि नहीं मुझे तो नहीं पीनी, क्योंकि उसने उसकी जो स्मोक थी वो राशन हो गई थी, यानी जो उसकी सिगरेट्स थी वो ख़त्म हो गई थी और शायद सिर्फ एक लास्ट बची थी। तो उसने बोला नहीं अभी नहीं पीता हूँ भाई, थोड़ी देर बाद पी लूँगा। और वो शायद अपनी कोशिश भी कर रहा था कि मैं सिगरेट पीने की आदत कम करूँ, तो इस वजह से उसने कम नहीं पी वो वाली cigarette. He had attuned himself in the past month to a fast growing list of denials, large and small, and this was one. Attuned का मतलब क्या होता है? To oneself aware, यानी जब आप अपने आप को अवेयर कर रहे हो, यानी किसी चीज़ के लिए अवेयर कर रहे हो कि हाँ नहीं मुझे ऐसा करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, बेसिकली खुद को किसी चीज़ के लिए आदत डाल रहे हो यहाँ पे। डिनाइल्स का मतलब क्या होता है? The action of refusing something, जब आप खुद को ही डिनाई कर रहे हो यानी मना कर रहे हो छोटी बड़ी चीज़ों के लिए। तो कहीं ना कहीं सत्यजीत ने खुद को आदत डाल दी थी पिछले महीने से फास्ट ग्रोइंग डिनाइल से, यानी बहुत सारी उसकी लाइफ में छोटी बड़ी चीज़ों के लिए उसने वो खुद को मना कर रहा था कि नहीं मुझे नहीं करना, और उसमें से एक चीज़ ये भी थी कि सिगरेट मुझे नहीं पीनी। How can he afford the unrestricted luxury of chain smoking? Unrestricted का मतलब होता है अनलिमिटेड। तो ये अनलिमिटेड जो उसकी आदत है बार बार चेन स्मोकिंग की, यानी बार बार हर थोड़ी देर में सिगरेट पीने की, इस आदत को वो कैसे अफोर्ड कर सकता है, यानी कैसे इसके लिए पैसे खर्च कर सकता है, क्योंकि अब उसके पास पैसे नहीं थे। Life lay sharpening to realities that still had semblance of an undreamable dream. Semblance का मतलब क्या होता है? Looking similar but actually the reality is different. चीज़ें पहले जैसे सेम दिखती बट रियलिटी जो है वो अब भी, जो रियलिटी वो काफ़ी बदल चुकी है। तो यहाँ ये बोला जा रहा है कि भाई चीज़ें भले पहले जैसी उसके सामने दिख रही हों, यानी पहले इतना वो अमीर था, एमडी बन गया था बैंक का, अब उसके पास कुछ नहीं है, तो भले चीज़ें सेम दिख रही हैं पहले जैसे, लेकिन अब कुछ नहीं, क्योंकि अब उसका बैंक बंद हो चुका है, जिसके साथ उसकी जॉब और उसका घर, गाड़ी, बंगला सब कुछ जा चुका है। तो पहले जैसी चीज़ें सेम नहीं रही, तो वो इतनी लग्जरियस लाइफ अफोर्ड नहीं कर सकता बार बार सिगरेट पीने की है। और लाइफ में कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको आप ड्रीम करो, सपना देखो और वो सपना पूरा ना हो। तो बेसिकली ये भी वो सोच रहा है कि अगर मैं सोचूं कि सिगरेट ना पीऊँ तो ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि मैं पूरी नहीं कर सकता, मैं इस पर कंट्रोल कर सकता हूँ। He winced the turning wheel of fortune in his unhappy eye as always. अब विंस्ड का मतलब क्या होता है? Make a movement of body out of pain. जैसे ही आपको कोई पेन होता है, जैसे एकदम मान लीजिए दरवाजे में आपकी उंगली आ गई, तो एकदम आप पीछे हो तो क्या हो रहे, बहुत तेज दर्द है, तो ये जो आप एकदम पीछे हो रहे हो, ये पीछे होने का जो आपका बॉडी का मूवमेंट है ड्यू टू दिस पेन, इस दर्द की वजह से, इसको आप विंस्ड कहते हो। फॉर्च्यून का मतलब क्या होता है? भाग्य, आपकी डेस्टिनी। तो बोल रहे हैं इस सेंटेंस में कि उसका जो व्हील ऑफ फॉर्च्यून था, यानी जो उसकी किस्मत का पहिया था, वो ऐसा घूमा कि उसको विंस होना पड़ा, यानी कि उसको इतनी तकलीफ हुई इस लाइफ के इस फेलियर से, जो उसके पास अब कुछ नहीं है, उसको विंस हुआ, यानी उसको बहुत धक्का मिला इस व्हील ऑफ फॉर्च्यून यानी किस्मत के पहिए से, और उसकी आंखें अब बहुत अनहैप्पी यानी बहुत दुखी हो चुकी हैं। Along the orbit of reminiscence he went round and round, pulled by a force beyond his will. Reminiscence का मतलब क्या होता है? Memories of the past that one remembers, यानी पहले की कुछ मेमोरीज, कुछ यादें जो इंसान अभी याद कर रहा है। तो जब उसके पास बहुत सारे पैसे थे, वो एमडी था बैंक में, तो वो सारी यादें उसको बार बार आ रही हैं, ना चाहते हुए भी, बियॉन्ड हिज विल यानी ना चाहते हुए भी बार बार वो चीज़ें उसके दिमाग में आ रही हैं। और वो इस ऑर्बिट, ऑर्बिट का मतलब क्या होता है? ऐसे एक गोल पाथ, एक रास्ता। तो कह रहा है बार बार ये पुरानी जो यादें हैं उसके दिमाग के ऑर्बिट में ऐसे बार बार गोल गोल घूम रही हैं, ना चाहते हुए भी। The banking establishment of which he had attained control, the amazing tempo of it all. तो अब बता रहे हैं कि क्या हुआ था कि उसका ना एक बैंकिंग स्टैब्लिशमेंट था, यानी एक बैंक में उसने जॉब करना स्टार्ट किया था और वहाँ पे उसका बहुत कंट्रोल भी चलता था।
The amazing tempo of it all. Tempo का मतलब होता है स्पीड, और बहुत स्पीड से उसकी सक्सेस बढ़ रही थी जब वो जॉब करता था। Luck had come his way. Luck यानी किस्मत उसके सामने आई और किस्मत ने उसका बहुत साथ दिया था। Undeniably, but behind it was his mind, his initiative, grit, energy. तो इस चीज़ में डिनाई नहीं कर रहे हैं, मना नहीं कर रहे हैं कि वो लक फैक्टर उसके था, साथ था कि वो सडनली एक दिन में एमडी बन गया बैंक का, लेकिन इसके साथ साथ उसका दिमाग था क्योंकि वो होशियार था, हिज इनिशिएटिव था, यानी वो हर चीज़ में आगे पहल लेके आता था बैंक में कि मैं कर दूं, मैं कर दूं ये काम, तो उसका इनिशिएटिव वाली हैबिट, उसकी ग्रिट, ग्रिट यानी डिटर्मिनेशन, उसकी दृढ़ता थी जॉब को लेके और उसकी एनर्जी थी, इन सब चीज़ों की वजह से भी उसने सक्सेस पाई या प्रमोशन पाया। ठीक है। Starting as a mere clerk he had become managing director and now what now. तो उसने शुरुआत कैसे करी थी बैंक में, एक क्लर्क के तौर पे काम करना स्टार्ट किया था और वो सडनली एक दिन में ही मैनेजिंग डायरेक्टर यानी एमडी बन गया था बैंक का। एंड now, पर अब क्या हुआ, व्हाट नाउ, अब क्या हुआ। तो ये सारी चीज़ें अब दिमाग में आ रही कि मेरे साथ इतना बढ़िया सब चल रहा था, पर अब एकदम से मुझे क्या हो गया, तो ये सब वो सोच रहा है। अब यहाँ से सत्यजीत का अपीयरेंस की वो कैसा दिखता था वो डिस्क्राइब कर रहे हैं। Tall, thin, nearly near forty, he had sharp features. तो सत्यजीत जो था ना वो लंबा आदमी था, पतला था, उम्र नियरली फोर्टी यानी चालीस के आसपास थी लगभग, और उसके फीचर्स यानी नैन नक्षत्र काफ़ी शार्प थे। The hair receding on his temple in white shiny smooth patches. Receding का मतलब क्या होता है, go go move back and further, यानी जब बाल उसके यहाँ थे और टेम्पल्स, ये जो वर्ड दिख रहा है टेम्पल, वो ये होता है, यानी जो ये एरिया होता है ना यहाँ का, उसको टेम्पल कहते हैं। तो जो उसके बाल थे वो उसके टेम्पल से इधर उधर इधर उधर ऐसे उड़ते रहते थे, यानी यहाँ से उसके बाल थे। With in white shiny smooth patches, यानी यहाँ से उसके बाल थे और इधर इधर से बाल नहीं थे, तो यहाँ पे खोपड़ी उसकी शाइन करती थी यानी चमकती थी। His eyes hated glare and he wore smart eye glasses to shield them. Glare का मतलब क्या होता है, स्ट्रॉन्ग लाइट, बहुत तेज़ रोशनी। तो उसकी आंखों को तेज़ रोशनी नहीं पसंद थी, इसलिए वो बहुत अच्छे आई ग्लासेस यानी सन ग्लासेस पहनता था अपनी आंखों को शील्ड करने के लिए, यानी कि कवर करने के लिए। His mouth thin lipped would tighten in response to a line that suggested strength of will but might have been only pride. तो जो उसका माउथ था वो थिन लिप्ड यानी उसके लिप्स पतले थे और वो हमेशा उनको ऐसे टाइट कर देता था किसी भी बात के रिस्पॉन्स में। और ये बताया जा रहा है इस लाइन में कि जो भी सक्सेस उसने आज तक पाई थी वो उसकी स्ट्रेंथ यानी उसकी ताकत की वजह से नहीं थी, बल्कि उसकी प्राइड, उसके गर्व की वजह से उसको आज ये सक्सेस इतनी मिली थी।
What now? अब वो खुद से ये सवाल बार बार पूछ रहा है, ट्रेन में अकेला बैठा है मायूस कि अब क्या, मतलब अब मैं मैनेजिंग डायरेक्टर भी नहीं हूँ, सब खत्म हो गया, अब क्या। He said to himself, और खुद से वो बोले जा रहा था, in an under breath. Under breath यानी speak in a whispering tone, यानी खुद से अंदर ही अंदर बात कर रहा था, अपने आप से फुसफुसा रहा था, अब क्या, अब क्या, मतलब मैं लाइफ में इस तरीके से वो बिहेव कर रहा था। Those words had become his obsession. What now. तो ये जो शब्द थे what now, what now, ये उसके लिए एक ऑब्सेशन बन गए थे, यानी एक सनक बन गई थी। वो अपने आप से बार बार पूछे जाता अब क्या करूँ, मतलब सनक बन गई थी कि अब मैं क्या करूँगा। तो ये खुद से ही क्वेश्चंस वो बार बार पूछे जा रहा था। He had no business to be on his wretched train on a neglected railroad travelling away from the city where he must look for work for the means of living. Wretched का मतलब क्या होता है? In a dirty and a very bad condition. तो जो, जो चीज़ बहुत गंदी, बहुत बुरी कंडीशन में होती है उसको रेच्ड कहते हैं। तो बोल रहा है कि उसका कोई बिजनेस, उसका कोई काम नहीं था इस गंदी सी ट्रेन में बैठना, और जो रेल रोड जो पटरी थी सामने आगे उसको वो निगलेक्ट कर रहा था, उस पर ध्यान भी नहीं दे रहा था, बस बैठा हुआ था। वो कुछ नहीं कर रहा था, बस सिटी से ट्रैवल करके, शहर से ट्रैवल करके कहीं दूर जा रहा था, और उसको तो इस वक्त कोई काम देखना चाहिए, कोई और नई जॉब देखनी चाहिए थी for the means of living, यानी जिंदा रहने के लिए, पैसे कमाने के लिए। लेकिन इस ट्रेन में उसका ना कोई काम था ना कोई धंधा था, बट फिर भी बैठ के बस जा रहा है मायूस हो जैसे विलेज में। With the sudden collapse of his bank, all his private assets were gone overnight. The equities, the house on Tagore Street, even the two cars, his and his wife's. Collapse का मतलब क्या होता है? डाउनफॉल या फेल्ड। सडनली जिस बैंक में काम करता था उसमें एक डाउनफॉल आया, यानी वो फेल हो गई, बैंक बंद हो गई, जिसकी वजह से जो उसके पर्सनल खुद के एसेट्स थे, घर, गाड़ी, बंगला, सब चले गए ओवरनाइट, यानी रातों रात, एक ही रात में। उसकी जितनी इक्विटीज थी, यानी जितने भी शेयर्स और स्टॉक्स थे इसके पास, वो सब भी रातों रात चले गए। इसका टैगोर स्ट्रीट पे खुद का घर था, वो भी चले गया। इनफैक्ट इनके पास दो कारें थी, एक इसकी खुद की और एक इसकी बीवी की, वो दोनों भी बिक गई, सब चली गई ओवरनाइट, यानी रातों रात। तो इसके पास ये रातों रात वापस भिखारी बन गया, कुछ नहीं था इसके पास। A mercy that she was away from the scene with her parents at Delhi and unaware of the full extent of the ruin. Mercy का मतलब यहाँ पे मतलब ये है कि thank God. और ये शी कौन है? ये शी है इसकी वाइफ, उसकी वाइफ के बारे में बात हो रही है। रूइन यानी डिस्ट्रक्शन, बर्बादी। तो वो खुद से ऐसे सोच रहा है कि thank God मेरी वाइफ यहाँ पर है नहीं, वो अपने पेरेंट्स के साथ रहने गई है दिल्ली में कुछ दिन के लिए, और she is unaware, उसको इस बारे में, ये जो डिस्ट्रक्शन, ये जो बर्बादी हुई है हमारी लाइफ में, इस बारे में उसको कुछ नहीं पता। A telegram had come last Tuesday announcing the safe birth of her child. एक पिछले हफ् पिछले ही ट्यूसडे एक, एक लेटर आया उसकी वाइफ का, और उसमें उसने बताया कि फाइनली उनके बच्चे का सेफली बर्थ हो गया, यानी कि ये पापा बन गए Satyajit. Their first born, for he had married late in life. और ये जो है बच्चा, ये उनका फर्स्ट बॉर्न है, यानी पहला ही बच्चा हुआ है, क्योंकि सत्यजीत ने अपनी लाइफ में बहुत देर से शादी करी थी, तो 40 इयर्स की एज में इसका पहला बच्चा हुआ। His son, क्या हुआ उसको? बेटा हुआ। His आयर, ये आयर इसलिए बोलेंगे क्योंकि एच साइलेंट है, आयर यानी उसका वारिस, तो उसका बेटा, उसका वारिस फैमिली का फाइनली आ गया। And he had sold off his diamond ring to send his young wife a remittance for the name giving rites. Remittance का मतलब क्या होता है? A sum of money sent in payment as a gift, कि आप कुछ पैसों का अमाउंट भेजते हो एक साथ और कोई गिफ्ट नहीं भेज रहे हो, बस पैसों का एक अमाउंट भेज दे रहे हो कि हाँ ये गिफ्ट के तौर पे, अब आपको उसका जो खरीदना है ले लो, तो वो रेमिटेंस होता है। और नेम गिविंग राइट्स यानी कि नामकरण की जो सेरेमनी होती है बच्चों की, जिसमें नाम रखते हैं, तो बता रहे हैं, तो बताते हैं कि उसने ना अपनी खुद की, सत्यजीत के पास एक डायमंड की अंगूठी थी, वो उसने बेच दी ताकि वो जो पैसा है वो अपनी बीवी को भेज सके कि वहाँ पे भाई उसके बच्चे की नामकरण की सेरेमनी हो रही थी, तो बोला ये पैसा लो, इससे नामकरण करना वहाँ पे, तो इसने अपनी रिंग भी बेच दी। She had married a man of fortune that made it harder for him in this crisis. तो शी कौन? उसकी वाइफ। तो वो बत-, वो ऐसा सोच रहा है कि जो मेरी बीवी थी उसने मैन ऑफ फॉर्च्यून से शादी करी थी, यानी कि एक बहुत पैसे वाले इंसान से शादी करी थी, लेकिन अब ये उसके लिए बहुत हार्ड, यानी सत्यजीत के लिए बहुत डिफिकल्ट हो रहा है कि वो उसको कैसे बताए इस क्राइसिस के लिए कि अब हमारे पास कुछ भी नहीं है। True, she knew it all about his earlier life. और ये बात सच है, ट्रू है कि जो अर्लियर पहले की लाइफ थी सत्यजीत की, उसके बारे में उसकी वाइफ को सब कुछ पता था कि पहले उसके पास कुछ नहीं था, वो गांव से आया था, क्लर्क के तौर पे काम करता था और फिर एमडी बना था बैंक में, तो ये सब उसकी वाइफ को पता थी। But that was story book stuff, it could be narrated happily to their first born when he grew older. तो वो कहता है जो मेरी ये पूरी सक्सेस की जो मेरी स्टोरी थी, ये एक स्टोरी बुक जैसी थी जो ये सुनाता कभी अपने बच्चे को जब वो ओल्डर हो जाता है इसका बच्चा कि देखो बेटा मैं पहले गांव में रहता था, फिर मैं शहर आया, बहुत मेहनत करी, क्लर्क बना, एमडी बना, हमारे पास कार थी, घर थी, ये सारी कहानी के तौर पे वो अपने बच्चे को बताता जब वो बड़ा होता। The story lay killed by its sequel failure. लेकिन स्टोरी किल हो गई, ये जो स्टोरी है ये उसकी फेल हो गई। क्यों? क्योंकि जो सीक्वल है स्टोरी का, यानी जो सेकंड पार्ट है सत्यजीत की लाइफ की कहानी का, वो था फेलियर, क्योंकि पहले पार्ट में उसको सक्सेस मिली और दूसरे लाइफ के सीक्वल पार्ट में, यानी दूसरे पार्ट में उसको फेलियर मिला। तो ये दूसरा पार्ट कैसे बताए अपने बच्चे को बड़े होके कि हम फेल हो गए थे, फिर से सब खत्म हो गया था। Glory was all overlaid with dark shame, glory was dead. तो जो ग्लोरी थी, यानी कि जो फेम, जो रिच और फेमस थे वो लोग इतना ज़्यादा, वो सब डार्क शेम यानी बहुत अंधेरी शर्मनाक चीज़ से वो ढक चुकी थी। और जो उनकी ग्लोरी, जो उनका फेमसनेस था, जो उनकी फेम थी, वो सब अब डेड हो चुकी थी, यानी कि ख़त्म हो चुकी थी। तो वो कैसे बताता अपने बच्चे को भी।
It would be easy enough today if there were none else to think of except himself. तो वो सोचता है कि ये कितना आसान होता मेरी, मेरे लाइफ में कि अगर मेरी लाइफ में कोई और नहीं होता, यानी बीवी बच्चा नहीं होता, अकेला मैं होता और मुझे सिर्फ अपने बारे में सोचना रहता तो कितना सही रहता, सब सॉर्टेड था। Born in a humble village home, self educated, struggle had been his life breath. तो अब सत्यजीत का शुरू से बता रहे हैं कि वो कहाँ पैदा हुआ था। वो एक गांव के घर में पैदा हुआ था। हम्बल यानी बहुत पोलाइट लोग थे इसके फैमिली वाले। सेल्फ एडुकेटेड, उसने बहुत मुश्किल से खुद को एजुकेशन प्राप्त करवाई। स्ट्रगल किया इसने थ्रू आउट इसकी लाइफ में, और मतलब स्ट्रगल तो शुरू से लेके अब तक इसकी लाइफ में हमेशा से ही था। How grateful he was for the clerkship he secured. Grateful यानी थैंकफुल। फाइनली फिर इसने इतनी मेहनत करी, शहर आया और फिर उसको बैंक में क्लर्कशिप की नौकरी मिली। तो कितना थैंकफुल था ये उस टाइम के फाइनली चलो मुझे क्लर्क की नौकरी मिल गई। A turning of the wheel of the fortune, he had wondered. The next turning, a year after, was more dramatic. फिर वो, वो बता रहा है कि फाइनली इसकी लाइफ में जो डेस्टिनी का पहिया था वो घूमा। फॉर्च्यून यानी डेस्टिनी, भाग्य का पहिया ऐसा घूमा कि वो अभी तक वंडर करता है, यानी हैरान होता है कि पता नहीं मैं क्लर्क से कैसे इतनी बड़ी पोजीशन पे पहुंच गया। इसकी लाइफ में एक साल बाद, यानी क्लर्क की नौकरी इसने एक साल करी और एक साल बाद इसकी लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट आया जो कि बहुत ड्रामेटिक था, यानी फुल ड्रामा से भरा हुआ था और इसकी लाइफ में बहुत चेंज आया। क्या चेंज आया? What made him give a fixed look to the man beyond the brass grill of the counter? तो अब वो बता रहा है कि कैसे ये क्लर्क से मैनेजिंग डायरेक्टर बना। तो बताता है कि मैं बैठा हुआ था अपने, अपने डेस्क पे, अपने काउंटर पे, और ब्रास की, की एक वो थी, अ, काउंटर था, यानी पीतल की, ऐसे लोहे की काउंटर थी जैसे बैंक के डेस्क पे होती है जब, जब भी हम बैंक जाते हैं। तो कह रहा है एक आदमी आया था और वो मुझे फिक्स्ड लुक यानी ऐसे इस तरीके से देख रहा था मुझे, और पता नहीं मैं भी उसको देख रहा था, मुझे कुछ सही नहीं लग रहा था उस आदमी को देख के। The cheque presented for encashment was not a large sum. तो उस आदमी ने सत्यजीत को एक चेक दिया एनकैशमेंट के लिए, यानी exchange of cheque for cash, यानी चेक दिया कि भाई ये चेक है और सो एंड सो अमाउंट का, यानी जो भी अमाउंट का उसने चेक दिया था वो कोई बहुत ज़्यादा बड़ा अमाउंट नहीं था, लेकिन मतलब उसके मतलब वो आदमी अजीब सा लगा है सत्यजीत को। Eye upon eye means you see into the other person's eye and you eyes and you have the same views and opinions like them. तो आई अपॉन आई यानी वो भी सत्यजीत को आंखों में ऐसे देख रहा था और थोड़ा डरा डरा हुआ लग रहा था, सत्यजीत भी उसको कंटिन्यूस देख रहा था। तो ऐसा लग रहा था कि जो चीज़ का डर उस आदमी की आंखों में, वो डर सत्यजीत अपनी आंखों में फील कर रहा था कि ये डर रहा है किसी बात से। तो सत्यजीत को डाउट आया। Alarm vivid in the face and had on the counter shaking and hand on the counter shaking curiously. तो उस आदमी को देख के सत्यजीत को ऐसा लगा कि चेहरे पे यानी फेस पे कोई अलार्म है, कोई बारह बजी हुई है, और उसके जो हाथ थे जो सत्यजीत के काउंटर पे ऐसे रखे हुए थे वो शेक हो रहे थे कहीं ना कहीं डर के मारे। Surprised, stirred by a quick impulse, he took the cheque to the account's desk, compared the signature with one of the record. Impulse का मतलब क्या होता है?
A strong instinct from within, या आपको अंदर से जब कोई इंस्टिंक्ट आता है, अंतरात्मा जवाब देती कि नहीं कुछ तो गड़बड़ है, तो सत्यजीत का जो इम्पल्स था ना उसको कहीं ना कहीं ऐसे सिग्नल दे रहा था कि नहीं इस आदमी को चेक करो, ये चेक जो दे रहा है ये सही नहीं दे रहा। तो उसने क्या किया, अकाउंट्स डेस्क पे गया सत्यजीत उस चेक को लेके और उसने कंपेयर किया जो सिग्नेचर चेक पे किया हुआ था कोई पुराने पहले के किसी रिकॉर्ड पे। It tallied, तो जो चेक पे सिग्नेचर था और पुराने रिकॉर्ड में जो सिग्नेचर था वो टैली हो गया, यानी मैच हो गया। But that face that mind, पर फिर भी जो चेहरा, जो हाथ कांप रहा था, जो डर वो देख रहा था उस आदमी के चेहरे पे, उसको कहीं ना कहीं डाउट हो रहा था सत्यजीत को। A hundred reasons none connected with the cheque could explain the face and hand. तो भले ही सौ रीजंस थे कि हाँ चेक मैच हो रहा है, साइन सही है, सिग्नेचर सही है, लेकिन फिर भी जब वो चेहरा और हाथ कांपते हुए डर देख रहा था उस आदमी के चेहरे पे, तो वो कोई कनेक्शन नहीं मिला पा रहा था सत्यजीत उस चीज़ पर, तो उसको कहीं ना कहीं डाउट गया। Even so the impulse led him to the telephone. लेकिन अभी भी कहीं ना कहीं शक था सत्यजीत के अंदर, तो उसने क्या किया, एक टेलीफोन कॉल किया कंफर्म करने के लिए। Sir, have you signed a bearer cheque for rupees two thousand? It has yesterday's date. तो उसने फ़ोन किया, बोला कि सर आ, क्या आपने कोई चेक साइन किया है क्या दो हज़ार रुपये का, उसमें कल की तारीख डली हुई है। अब ये दो हज़ार रुपये उस ज़माने में बहुत बड़ा अमाउंट हुआ करता था। तो सामने से बंदा बोलता है रुपीज़ टू थाउजेंड, दो हज़ार रुपये का? नो, मैंने कोई चेक नहीं साइन किया भाई दो हज़ार रुपये का। His heart felt pain for lack of air. Suddenly Satyajit के दिल में जैसे दर्द सा होगा कि अरे ये मेरे पास कल की तारीख के दो हज़ार का साइन करके लाया है चेक, और बंदा मेरे को बोल रहा है मैंने तो कोई चेक साइन किया ही नहीं है। Sir are you sure? Satyajit बोलता है श्योर हो, the signature seems okay, signature तो ठीक ही लग रहा है जो आपने किया है। लेकिन उस बंदे ने बोल दिया नहीं भाई मैंने तो कोई चेक साइन किया ही नहीं है। In the next instance he was back to his counter in a rush. फटाफट सत्यजीत अपने काउंटर के पास गया, रश यानी दौड़ते भागते हुए। वेयर वाज द मैन? कहता है वो आदमी कहाँ गया? There close to the exit and the face turning back for a moment wore stark fear. तो उसने बोला अरे वो रहा वहाँ पे एग्जिट यानी बाहर, बैंक के बाहर जाने का जो रास्ता है वहाँ पे खड़ा हुआ है। और ही वॉज गोइंग, वो वापस जा रहा था अपने घर, और उसके चेहरे पे स्टार्क फियर था, यानी कंप्लीटली बहुत शार्प डर था उसके चेहरे पे। तो सत्यजीत उसको देख के समझ गया कि ये तो झूठा आदमी है। Feet bounded up the counter. Satyajit अपने फीट यानी अपने पैर काउंटर के ऊपर कूद के गया उसको पकड़ने के लिए। The blank clerk hunted down his prey on the gravel path twenty paces from the front door. तो जो सत्यजीत था उसने जंप करके काउंटर से भाग के गया और हंट किया यानी पकड़ लिया अपने शिकार को, यानी उस झूठे आदमी को ग्रेवल पाथ पे यानी कच्चे रास्ते पे दौड़ के गया और पकड़ लिया।
ट्वेंटी पेसेस यानी स्टेप्स, कुछ बीस कदम दूर ही था वो सामने वाले डोर से, और उसको जाके सत्यजीत ने पकड़ लिया। और देयर वाज नो स्ट्रगल, इतनी कोई डिफिकल्ट काम नहीं था, बस जल्दी से जाके उसने पकड़ लिया। The man crumpled down in a heap. Crumpled का मतलब होता है कोलैप्स्ड ऑन द ग्राउंड। तो जो आदमी को जैसे ही पकड़ा वो जमीन पे ग्राउंड पे जाके गिर गया। He squatted with head between his hands looking down, tears rolling down. तो वो स्क्वाट यानी ओकड़ू बैठ गया और उसने ऐसे कर लिया, यानी अपने दोनों हाथों के बीच अपने सर को ऐसे दबा लिया और उसकी आंखों से बड़े बड़े आंसू बहने लगे उस आदमी के। Why did you have to commit forgery? She has TB. She? तो उसने पूछा सत्यजीत ने उस आदमी से कि तुमने फॉर्जरी क्यों की, यानी एक्ट ऑफ कॉपिंग सिग्नेचर और एनी बैंक डॉक्यूमेंट। तो जब आप झूठा सिग्नेचर करते हो, साइन करते हो, गलत करते हो कुछ, तो वो फॉर्जरी होता है, यानी झूठा होता है बैंक के कॉन्सेप्ट में। तो वो तो सत्यजीत ने उससे पूछा फॉर्जरी क्यों करी, तो वो आदमी बोलता है उसे टीबी है। सत्यजीत बोलता है कौन शी, किसकी बात कर रहे हो? She is dying for want of medicine. और फिर वो आदमी बोलता है मेरी जो मतलब ये जो वो वो ना मर रही है मेडिसिन की नीड के लिए, यानी कि मैं अपनी अपनी बीवी की बात कर रहा था कि जो मेरी बीवी है उसको टीबी हो गया, यानी ट्यूबरक्लोसिस नाम की बीमारी हो गई और वो मर रही है क्योंकि उसको दवाइयाँ चाहिए और मेरे पास दवाइयों के पैसे नहीं है। तो सत्यजीत बोलता है कौन, तुम किसकी बात कर रहे हो? वो आदमी बोलता है मेरी वाइफ, मेरी बीवी। I saw no other means, I give lessons in maths to the rich man son, that money. तो वो बोलता है मेरे को कोई और रास्ता ही नहीं मिला क्योंकि मेरे पास पैसे नहीं था। और वो कहता है मैं तो टीचर हूँ और मैं मैथ्स का लेसन्स यानी क्लासेस देता हूँ एक बहुत अमीर आदमी के बेटे को, और उसी अमीर आदमी का झूठा सिग्नेचर मैंने यहाँ पे करके आपको दिया है। The head between the hands wagged from his side to side in queer rhythmic frenzy. Wagged का मतलब क्या होता है? शेक और मूव। क्वीर का मतलब क्या होता है? स्ट्रेंज, अजीब और गरीब तरीके से। फ्रेंजी यानी मैडनेस, पागलपन में। तो जो उसने हाथ ऐसे दबाए थे वो बार बार ऐसे कर रहा था, फिर ऐसे, फिर बोल रहा था, फिर ऐसे, तो पागलों की तरह अजीब तरीके से बार बार अपने हाथ आगे पीछे कर रहा था। उसको लगा था कि शायद मेरे को ये लोग मारेंगे, तो वो बहुत रो रहा था। That was the way the clerk grew into an accountant. और इसी तरीके से जो क्लर्क हमारे सत्यजीत थे वो क्या बन गए? अकाउंटेंट, क्योंकि वो हीरो बन गए बैंक वालों के सामने, तो उसका प्रमोशन हो गया। He deserved what he had gained. तो जो उसने पकड़ा था उस आदमी को, इस वजह से वो डिजर्व भी करता था, अपनी समझदारी और दिमाग की वजह से उसने डिजर्व भी करता था अकाउंटेंट होना, और वो बन भी गया। He was not made to be mere clerk. और वो पैदा नहीं हुआ था एक क्लर्क बनने के लिए, क्योंकि वो होशियार बहुत था, इसलिए अकाउंटेंट बन गया। Lost in the thrill, he had honest contempt for his stepping stone, the forger.
अब थ्रिल यानी एक्साइटमेंट, अब वो बहुत एक्साइटेड था कि मैंने तो इसको चोर को पकड़ लिया। कंटेम्प्ट का मतलब क्या होता है? डिसलाइक, जब आप किसी को सच में पसंद नहीं करते हो। अब ये जो फॉर्जरर था यानी जिसने ये चोरी का नकली का सिग्नेचर करके आया था, ये कई बार आता जाता रहता था बैंक में और सच में सत्यजीत इस आदमी को पसंद नहीं करता था। इस वजह से सत्यजीत ने इसको क्या बनाया? स्टेपिंग स्टोन, यानी इसके ऊपर मतलब इस आदमी के ऊपर सीढ़ी चढ़ के उसने सक्सेस की सीढ़ी पाई। तो चाहता तो इसकी मदद कर सकता था, पैसे खुद से अपनी तरफ से दे सकता था या इसको पुलिस में नहीं पकड़वाता, लेकिन सत्यजीत ने इसको क्या बनाया? स्टेपिंग स्टोन, यानी इसके ऊपर ही चढ़ के मैं सक्सेस की सीढ़ी चढ़ूंगा। तो उसने क्या किया? You could not commit such a crime even to save your dying wife, but today, as he sat on his lone bench on the train, he saw mind pictures and felt troubled. तो सत्यजीत ने उस वक्त उसको बोला था कि भाई तुम्हारी बीवी अगर मर भी रही होगी तो भी तुम इस तरीके का क्राइम नहीं कर सकते बैंक में आके भाई। लेकिन आज जब वो अकेला बैठा हुआ है उस लोन यानी लोनली खाली ट्रेन की बेंच पर, तो उसके माइंड में वो सारी यादें, वो सारी पिक्चर्स आ रही हैं कि कैसे मैंने उस आदमी को पकड़वाया था, जेल में डलवाया था, और इन सब चीज़ों से उसको बहुत ट्रबल हो रही है, यानी इन सब चीज़ों से बहुत तकलीफ हो रही है सत्यजीत को कि मैंने सक्सेस की सीढ़ी कैसे चढ़ी थी एक आदमी को परेशान करके जेल में डलवा के। The crouched figure on the gravel path wrapped in mute grieving. Crouched figure यानी ओकड़ू बैठ के ये आदमी इस तरीके से जेल में ऐसे क्राउच होके ओकड़ू बैठा हुआ था जिसने नकली सिग्नेचर किया था, तो वो इस तरीके से बैठा हुआ था और ग्रीविंग कर रहा था। म्यूट यानी चुपचाप ग्रीविंग कर रहा था, यानी बहुत सैड और पेनफुल फील कर रहा था। The prisoner at the bar, और अब वो क्या बन गया है, एक कैदी बन गया है बार यानी जेल की सलाखों के पीछे। फेस फ्रोजन, उसका चेहरा बिल्कुल ठंडा पड़ चुका है क्योंकि वो जेल में है। As though he had died within himself, और ऐसे बन रहा था उसका चेहरा जैसे वो अंदर ही अंदर शायद खुद ही मर गया है बेचारा। Had he nothing to say to the court, the जज हैड आस्क्ड। तो जज ने जब इस फॉर्जरर को, ये नकली साइन करने वाले आदमी को पूछा कि क्या तुम्हें कोर्ट को कहने के लिए कुछ है, कुछ बोलना है कोर्ट से, तो वो कहता है पनिश मी, कहता है मुझे सजा दे दो। इज दैट ऑल? जज पूछते हैं बस यही कहना है तुम्हें? तो वो कहता है punish me as a killer, लेकिन जो मुझे पनिशमेंट दो वो एक किलर की यानी एक मर्डरर की मुझे पनिशमेंट देना। जज कहता है किलर? तुम किलर थोड़ी हो भाई, तुमने तो नकली बैंक में साइन करी है, तुमने किसी का खून थोड़ी किया है। तो वो कहता है I have put my wife to shame, shame kills as fast as TB. तो वो कहता है मैंने अपनी बीवी को बहुत शर्मनाक सिचुएशन में डाला है क्योंकि जब उसको पता चला कि मैंने चोरी करी तो वो वैसे ही शर्म से मर गई। और जो शेम है kills as fast as TB, जितनी तेज़ी से टीबी की बीमारी किसी आदमी को मार सकती है उतनी ही तेज़ी से शेम यानी शर्म जो है वो किसी इंसान को अंदर ही अंदर मार सकती है। तो कहता है मैंने कहीं ना कहीं अपनी बीवी को शेम में मार दिया, टीबी की वजह से नहीं मरी वो, तो मुझे किलर के तौर पे आप सज़ा देना।
Yes, that wretched one had turned the wheel for him with his trembling hand. तो रेच्ड का मतलब क्या होता है? मिजरेबल एंड सैड। तो उस बेचारा दुखियारा आदमी जो इतना सैड था, उसने समझो एक तरीके से सत्यजीत की जो डेस्टिनी का व्हील है, यानी कि जो किस्मत का जो पहिया है, खुद अपने ट्रेम्बलिंग हैंड्स यानी कि शेकिंग, कांपते हुए हाथों से उसने घुमा दिया। यानी कि वो कहीं ना कहीं बलि का बकरा बन गया, यानी उसने गलती तो करी, ठीक है, उसकी सज़ा उसको मिलनी चाहिए। सत्यजीत चाहता तो उसको बचा सकता था, लेकिन बचाया नहीं उसने उसको और पुलिस की गिरफ्त में उसको गिरफ्तार करवा दिया, अरेस्ट करवा दिया। तो कहीं ना कहीं सत्यजीत की सक्सेस में इस बेचारे गरीब इंसान ने अपने कांपते हुए हाथों से उसकी किस्मत का पहिया घुमा दिया, जिसकी वजह से सत्यजीत क्लर्क से अकाउंटेंट बन गया और उसमें वो बलि का बकरा बन गया, यानी खुद वो पिस गया, उसमें जेल में चले गया। From that point the wheel attained a volition of its own. और समझो उस पॉइंट से ही सत्यजीत की लाइफ में जो व्हील था, जो पहिया था किस्मत का, उसने एक वॉलिशन अटेंड कर लिया था ऑफ इट्स ओन। वॉलिशन यानी power of using one's will, यानी जो किस्मत का पहिया था वो खुद अपनी मर्जी से घूम रहा था और जैसे कि समझो किसी की नहीं सुन रहा था। तो मूविंग कंटिन्यूसली और कंटिन्यूसली चल रहा था, यानी सक्सेस ही सक्सेस मिल रही थी सत्यजीत की लाइफ में। He had every reason to be grateful to the forger. Satyajit के पास हर एक रीजन है आज की डेट में कि वो बहुत ग्रेटफुल होना चाहिए, यानी थैंकफुल होना चाहिए उस फॉर्जरर यानी कि उस झूठे साइन करने वाले आदमी से, क्योंकि कहीं ना कहीं उसकी वजह से ही वो सक्सेसफुल हुआ। Too late now to seek him out, give him a chance to live. तो सत्यजीत सत्यजीत सोचता है अब बहुत देर हो गई है कि मैं अब उसको ढूंढूं, उससे पूछूं, मैं उसको जीने देता हूँ अपनी लाइफ जहाँ पर भी वो अभी है। टू लेट, बहुत लेट हो गया, अब उसको तुम नहीं जा सकते उसके पास, सत्यजीत सोचता है। He himself sorely needed a chance to live, और उसको एक चांस दे दो जीने के लिए। The banking business lay around him in a broken mass and there was a prostrate on his face in the wreckage sucking its dust. Prostrate का मतलब क्या होता है? लाइंग ऑन द ग्राउंड, जो जमीन पर पड़ा हुआ है, ऑन हिज फेस यानी कि मुंह के बल जो जमीन पे पड़ा हुआ है। रेकेज का मतलब क्या होता है? Remains of something that is badly damaged. तो किसी चीज़ की जो बची कुची चीज़ें आखिरी बची हैं और वो आखिरी बची हुई चीज़ें भी डैमेज हो चुकी हैं ना, बर्बाद हो चुकी हैं। तो वो बोल रहा है कि जो बैंकिंग बिजनेस था उसके सामने बिल्कुल टूटा फूटा ज़मीन पे फैला हुआ, चारों चाने चारों कोने चित पड़े हुए थे। क्यों? क्योंकि बैंकिंग बिजनेस अब खत्म हो चुका था और जो बचा कुचा था उसके पास घर गाड़ी वो भी सब रैकेज हो गया, यानी डिस्ट्रॉय हो गया, बर्बाद हो गया। ऑल हिज फॉल्ट, ये सब गलती किसकी है? सत्यजीत खुद को ब्लेम करते हैं कि ये सब मेरी गलती है। He had tried to overreach himself. Overreach का मतलब क्या होता है? Trying to achieve everything very fast. जब आपको सब कुछ बहुत जल्दी से लाइफ में अचीव करना है उसको ओवररीच कहते हैं। तो सत्यजीत कहता है सब मेरी गलती क्योंकि मैं ही बहुत चाहता था कि मुझे लाइफ में सब कुछ बहुत जल्दी मिल जाए।
He his wrong each wrong step was now clear to time's perspective. और जैसे जैसे समय आ रहा है उसको अपना हर गलत स्टेप जो उसने लाइफ में कभी लिया है वो आज उसको शांत में, एकांत में उसको सब समझ में आ रहा है कि मैंने क्या रॉन्ग स्टेप्स लिए थे लाइफ में। The run on the bank had come all too suddenly though failure had a tempo faster than success. तो जो बैंक का ये जो रन था, जो बैंक का ये जो लॉस था, फेलियर था, वो सडनली आ गया था, एकदम अचानक से उसकी लाइफ में आ गया था। और वो सोच रहा था कि जो फेलियर है, जो लाइफ में आपको फेलियर मिलती है, उसका टेम्पो यानी उसकी स्पीड, यानी उसकी स्पीड बहुत तेज़ होती है सक्सेस से। यानी जितनी तेज़ी से सक्सेस आता है उसकी डबल स्पीड से फेलियर भी आपके पास आता है, क्योंकि घड़ी का कांटा हमेशा एक सा नहीं रहता, घड़ी का कांटा घूमता है, तो लाइफ आपको वापस वहीं पर लेकर आएगी। तो ये सारी चीज़ें वो सोचता है। He had great need to fly from himself, that was why he was on his on this train. तो इतनी लाइफ में उसका कुछ हो गया सत्यजीत को, इसलिए कहीं ना कहीं उसको ऐसा लग रहा था मैं खुद से ही दूर हो जाऊं, यानी मैं खुद से उड़ के कहीं दूर चले जाऊं, और इस वजह से वो इस ट्रेन में आज बैठा हुआ था। A letter had come to his nick to in the nick of time offering him an excuse, a temporary relief from the wrenching within. Nick of time का मतलब क्या होता है? Just before the last moment when something bad can happen. वो आखिरी मोमेंट जब कुछ बुरा बस होने ही वाला था, उसके जस्ट पहले इज निक ऑफ टाइम। तो वो आखिरी मोमेंट के समझो बस सत्यजीत अपने साथ कुछ गलत ही कर देता डिप्रेशन में आके, जस्ट उसके पहले एक लेटर आया सत्यजीत के पास, उसको ऑफर करा कि मतलब ये लेटर जो है ना एक तरीके से उसके लिए एक एक्सक्यूज बन गया था, एक टेम्परेरी बहाना, एक टेम्परेरी रिलीफ, सुकून मिल गया था जो रेंचिंग उसके अंदर चल रही थी उससे। रेंचिंग यानी ट्विस्ट एंड टर्न्स, जो अंदर धमा चौकड़ी यानी अंदर जो इमोशंस, मिक्स्ड फीलिंग्स ऊपर नीचे जब जो उसके अंदर जो चल रहा था उससे बचने के लिए एक टेम्परेरी रिलीफ था ये लेटर उसके लिए। अब ये लेटर किसका था? ये लेटर था गांव में रहने वाले, सत्यजीत के गांव में रहने वाले उसके अंकल का। ये सगे अंकल यानी सगे चाचा नहीं थे, उसके पड़ोसी के अंकल थे। अब गांव में तो सबका बहुत प्रेम प्यार होता ही था पड़ोसियों से भी। तो लेटर में क्या लिखा था? The wedding of my fifth daughter Beena is to take place on the twenty of this month. कि मेरी जो पांचवी बेटी है जिसका नाम बीना है, उसकी शादी होने वाली है इस महीने की बीस तारीख को। I have kept you posted with the progress of negotiations. और मैंने आपको पोस्ट किया हुआ यानी लिखा है कंटिन्यूसली कि नेगोशिएशंस की क्या प्रोग्रेस है। नेगोशिएशन यानी लड़के वालों से क्या हमारी बातचीत चल रही है दहेज के ऊपर कि कितना देना है कितना लेना है, उन सब के बारे में भी मैंने आपको कंटिन्यूसली बता ही रहा हूँ मैं लेटर्स के थ्रू।
I seek your benediction as in the case of my second, third and fourth daughters, Kamini, Damini and Suhasi. Benediction का मतलब क्या होता है? ब्लेसिंग, आशीर्वाद। लेकिन यहाँ पे वो अंकल जो हैं वो कह रहे हैं कि भाई मैंने, मुझे हमेशा से अपनी दूसरी, तीसरी और चौथी नंबर की बेटी जिसका नाम था कामिनी, दामिनी और सुहासी, इनकी शादियों में हमेशा ही तुम्हारी तरफ से मुझे बेनेडिक्शन मिला है, यानी ब्लेसिंग मिली है in the form of money. यानी ये था बहुत पैसे वाला था तो इनकी, इनकी पहले की बेटियों की शादी में भी इन्होंने बहुत पैसा दिया है सत्यजीत ने। When with Beena wedded there will be only Aruna left and she is in her 10th year. तो बोल रहे हैं कि जब बीना की शादी हो जाएगी तो सिर्फ अरुणा एक आखिरी बेटी मेरी बचेगी जो अभी 10th year में, यानी जो अभी सिर्फ अपने 10 साल की है, तो अभी उसकी शादी नहीं है। योर बेनेडिक्शन यानी तुम्हारी जो blessing in the form of money है alone can pull me through the present daughter crisis. सिर्फ तुम्हारे जो पैसों की जो ब्लेसिंग की मदद है वो मेरे को डॉटर क्राइसिस से बचा सकती है, यानी कि दहेज प्रथा से मुझे थोड़ा बहुत बचा सकती है और मेरी बेटी की शादी हो जाएगी। This is all I have to say, your helpless uncle Srinath. तो बोलता है बस यही मुझे कहना था, तुम्हारे मजबूर अंकल श्रीनाथ। तो कहता है तुम्हारे मजबूर अंकल श्रीनाथ। तो ये जो लेटर है उसको गांव से उसके अंकल श्रीनाथ से आया था। तो बस ये जो लेटर आया था, शादी का जो इनविटेशन आया था, इसी वजह से जो सत्यजीत है वो ट्रेन में बैठ के गांव जा रहा था उस सिचुएशन में जब उसके पास सब खत्म हो चुका है। एक तरीके से कि इसका माइंड थोड़ा रिफ्रेश हो जाए, गांव जाएगा तो थोड़ा अच्छा लगेगा, बस इसलिए जा रहा था वो। Daughter crisis indeed, mused Satyajit with a dim smile. Mused का मतलब क्या होता है? टॉक टू वन सेल्फ। तो सत्यजीत खुद से बात करते हुए और छोटी सी एक डिम स्माइल देते हुए बोलता है कि हम्म, डॉटर क्राइसिस सच में कि भाई बेटियों की प्रथा। हम्म, Uncle Srinath, a neighbour of Shantipur village but no blood relation, seem to have been producing his numerous daughters, secure in the faith that the others would bear the brunt of the repeated cri-, uh, crisis of their marriage needs. तो वो सोचता है कि जो मेरे अंकल श्रीनाथ है ये मेरे पड़ोसी थे शांतिपुर गांव में, मेरा उनसे कोई ब्लड रिलेशन यानी खून का रिश्ता नहीं है, कोई सच के मेरे चाचा नहीं है वो, लेकिन ऐसा लगता है कि वो न्यूमरस बहुत सारी बेटियां पैदा करते रहते हैं इस फेथ में, इस विश्वास में कि भाई दूसरे, दूसरे लोग कभी इन, उन बेटियों की शादी का ब्रंट यानी बर्डन उठा लेंगे इसके लिए। तो हर बार अपनी बेटियों की शादी पे ऐसा लेटर लिखता है सत्यजीत को कि भाई बेनेडिक्शन दो यानी ब्लेसिंग दो। अब ब्लेसिंग का मतलब उसके लिए कोई आशीर्वाद नहीं, यानी कुछ पैसों की मदद कर दो। तो वो यही सोचता है कि इसके लिए तो बस यही है कि हमेशा बस बेनेडिक्शन देते रहो और हमने जैसे कि कोई बर्डन लेके रखा है इनकी बेटियों की मैरिज नीड्स को पूरा करने के लिए। And Satyajit in the flush of prosperity had been more than open handed. It was a matter of pride, self satisfaction. और सत्यजीत ने हमेशा से इनकी बेटियों की मदद क्यों करी? क्योंकि वो फ्लश ऑफ प्रॉस्पेरिटी में था, यानी बहुत पैसे वाला था तब, और वो मोर देन ओपन हैंडेड रहा, यानी खुले हाथ से कुछ ज़्यादा ही उसने उन पहले बेटियों की शादी में इसने दिया अंकल श्रीनाथ को। और अब इस बार फिर उसको लेटर आया कि भाई मेरी बेटी की शादी, तो अब क्या मैटर हो गया है, अब बात आ गई है सत्यजीत की प्राइड, यानी उसके प्राइड पे और उसके सेटिस्फैक्शन के लिए, खुद के सेटिस्फैक्शन के लिए कि नहीं मुझे उस बेटी की शादी के लिए उसकी मदद करनी है। In his younger days, the village people had not thought much of him, had not seen in him, in him a special gift or brilliance. One of the common herd. तो जब सत्यजीत छोटा छोटा था, इसी शांतिपुर विलेज में वो पैदा हुआ था, उस ज़माने में लोगों ने कभी इसके बारे में, सत्यजीत के बारे में इतना सोचा नहीं था और कभी भी ऐसा नहीं सोचा था कि इस बच्चे में कोई भगवान ने स्पेशल गिफ्ट दे के पैदा किया या ये बहुत ब्रिलियंट है, होशियार है। इसको हमेशा कॉमन हर्ड यानी एक ऑर्डिनरी, एक मामूली बच्चा ही समझते थे। That was the all the more reason why he enjoyed success. और इसी वजह से ये सबसे बड़ा रीज़न था कि सत्यजीत अपनी सक्सेस को बहुत ज़्यादा इंजॉय करता था इन गांव वालों के सामने, क्योंकि ये लोग सत्यजीत को कुछ नहीं समझते थे, लेकिन फाइनली आज सत्यजीत बहुत बड़ा आदमी बन गया था। He needed the wide-eyed wonder and eager homage of Uncle Srinath and the like while they had use and longing for his money. It was plain give and take. तो सत्यजीत चाहता था कि इन लोगों की वाइड आइड वंडर रहे, यानी ये लोग हमेशा हैरान में इतनी बड़ी बड़ी आंखें करके सत्यजीत को देखे कि अरे कितना पैसे वाला आदमी बन गया है। और ईगर होमेज, होमेज यानी कि स्पेशल रिस्पेक्ट शोन पब्लिकली। जब आप सबके सामने किसी एक इंसान को स्पेशल रिस्पेक्ट देते हो तो अंकल श्रीनाथ हमेशा सबके सामने सत्यजीत को रिस्पेक्ट देते थे, बहुत ज़्यादा ऑनर देते थे। तो सत्यजीत को ये सब चीज़ें बहुत अच्छी लगती थी और वो चाहता था कि ये लोग जो है लॉन्गिंग करें मेरी मनी की, यानी डिज़ायर। और ये जो गांव वाले थे कहीं ना कहीं सत्यजीत की इतनी रिस्पेक्ट इसलिए करते थे क्योंकि उनको अपनी ज़रूरतों के लिए पैसे चाहिए रहते थे सत्यजीत से। तो ये क्लियर एक गिव एंड टेक रिलेशनशिप था, यानी ये लोग सत्यजीत को रिस्पेक्ट देते थे, पब्लिक के सामने सबके सामने सम्मान देते थे, जिससे उसका ईगो सेटिस्फाई होता था और रिटर्न में सत्यजीत इन गांव वालों की पैसों में मदद कर देता था। तो ये गिव एंड टेक रिलेशनशिप था। सत्यजीत का कहीं ना कहीं ईगो सेटिस्फाई होता था इनकी रिस्पेक्ट से। ऑल दैट वॉज ओवर, लेकिन अब इस बार जब सत्यजीत बीना की शादी में जा रहा है वो सब अब सब खत्म, क्योंकि अब उसके पास कुछ भी नहीं है। लेकिन ये सारी चीजें गांव वालों को और अंकल श्रीनाथ को नहीं पता, ये बात तो सिर्फ उसको खुद को पता है। Fallen from his castle in the cloud, Satyajit must tread the earthly ways of humble folk. अब सत्यजीत समझो जो आसमान में क्लाउड्स में जो उसने अपना महल बनाया था उससे वो अब गिर गया है, अब सब खत्म हो गया है। ट्रेड का मतलब वॉक। सत्यजीत अब हम्बल फोक यानी नॉर्मल पीपल जैसे जमीन पे जुड़ के चलते हैं, सत्यजीत को भी अब वैसे ही चलना पड़ेगा। But he could not deny the old man all together. लेकिन ये जो ओल्ड मैन है यानी ये जो अंकल श्रीनाथ थे, इनका लेटर वो डिनाई नहीं कर सकता था कि मैं नहीं आऊँगा, क्योंकि वो बहुत उसके पुराने अंकल थे, तो वो गया इसलिए शादी में।
He must send him some help. और उसने सोचा था कि मैं कुछ ना कुछ मदद तो भेजूंगा बीना की शादी के लिए। He had pondered over the amount. तो सत्यजीत ने अमाउंट के ऊपर पॉन्डर किया, यानी बहुत डीपली केयरफुली सोचा कि कितना अमाउंट मैं लिफाफे में डाल के दूंगा बीना की शादी में। पहले तो वो पैसे दे देता था, लेकिन इस बार तो एक एक पैसे पे उसको सोचना पड़ेगा। He had to ponder over each rupee before he spent it. तो इस बार तो एक एक पैसे पे सत्यजीत को पॉन्डर यानी कि सोचना पड़ेगा, क्योंकि पैसे ही नहीं है उसके पास। Then all at once he had come to a decision, he would go to Shantipur and attend the marriage. फिर उसने फाइनली डिसाइड किया कि मैं शांतिपुर जाऊंगा और बीना की शादी अटेंड करूंगा। This would be a welcome relief, the city was suffocating him. तो उसको ना जब वो विलेज जाता है ना तो उसको बहुत अच्छे से welcome करते हैं विलेज के लोग सत्यजीत को। तो उसने बोला मेरे को welcome करेंगे, मुझे रिलीफ मिलेगा, और वैसे भी शहर जो है अब मुझे सफोकेट कर रहा है, यानी घुटन हो रही है, तो मैं थोड़ी दिन के लिए विलेज चले जाता हूँ। His mind would be freshened, his strength renewed for the coming struggle by the return of the physical scene which had been his starting point in life. तो उसने सोचा कि मेरा माइंड थोड़ा फ्रेशन अप हो जाएगा, मैं गाँव जा-, गाँव जाऊँगा तो, और मुझे ताकत भी रिन्यू होके मिलेगी, यानी मुझे और ताकत मिलेगी गाँव जाके, थोड़ा अच्छा लगेगा, ताकि मैं फिर से वो स्ट्रगल कर पाऊँ जो फिजिकल सीन, यानी जो मेहनत मजदूरी कर पाऊँ, वापस उस चीज़ पर रिटर्न हो पाऊँ जो कभी मेरी लाइफ का स्टार्टिंग पॉइंट था, यानी जहाँ से मैंने शुरुआत करी थी, अब मुझे फिर से अपनी स्ट्रगल वहीं से स्टार्ट करनी है, इसलिए थोड़ा फ्रेशन अप होने के लिए गाँव चले जाता हूँ मैं, अच्छा लगेगा मुझे। Let that be his starting point once more. तो उसने सोचा कि चलो यही अगर मेरा स्टार्टिंग पॉइंट है तो मेरा फिर से स्टार्टिंग पॉइंट यही गाँव से ही शुरू होना चाहिए। Outwardly as much as in the spirit, he would also take the chance to look at his ancestral house and fish pond, both leased out, bits of property still intact amid the vast demolition. Leased out का मतलब क्या होता है? Given as rent, जब आपने किराए पे कोई चीज़ किसी को दे दी है। Intact यानी कंप्लीट, पूरी तरीके से कोई चीज़ जो अभी भी आपके साथ जुड़ी हुई है। डेमोलिशन का मतलब होता है डिस्ट्रक्शन यानी बर्बादी। तो वो सोचता है ठीक है मैं गांव जाता हूँ, इससे मुझे ना अपना एंसेस्ट्रल हाउस, मेरे गांव में मेरा एक पुश्तैनी, मेरे पूर्वजों का घर है और एक फिश पॉन्ड है, यानी मछलियों का एक छोटा सा पॉन्ड है, वो भी मेरा ही है, वो मुझे देखने का मिलेगा, वो भी जाऊंगा और देख लूंगा। और वो इस वक्त दोनों चीज़ें रेंट पे दे दी है हमने, लेकिन इस पॉइंट ऑफ टाइम पे सिर्फ यही दो चीज़ें, घर और फिश पॉन्ड ही है जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं इस बर्बादी के समय में, और कुछ नहीं है इस वक्त सत्यजीत के पास। Those he must pass on to his wife as a last gift. तो ये सारी चीज़ें जो दो घर और जो फिश पॉन्ड है, उसने सोचा था मैं अपनी वाइफ को एक आखिरी गिफ्ट के तौर पे दूंगा कि भाई तुम ये रख लो, क्योंकि इसके अलावा मेरे पास कुछ नहीं है देने के लिए। And he had sent word to uncle Srinath about his arrival on the marriage day. तो जिस दिन शादी थी उस दिन उसने एक मैसेज पहुंचवा दिया अंकल श्रीनाथ को कि भाई मैं आ रहा हूँ शादी में, मतलब खबर दे दी अपने आने की अंकल को।
The engine came to life with a shrill of warning. अब ये सारी चीज़ें सत्यजीत ट्रेन में बैठे बैठे सोच रहा था जब ट्रेन बंद थी, जब सब पैसेंजर्स कुछ गुस्सा हो रहे थे, कुछ बाहर चले गए थे। अब suddenly shrill of warning I engine की, यानी सडनली अब ट्रेन का इंजन स्टार्ट हो गया, जो ट्रेन बार बार रुक रही थी शुरुआत में। The passenger hurried back, जो पैसेंजर बाहर घूम रहे थे फटाफट अंदर ट्रेन में आके बैठे। And half hour and it was Shantipur, और आधे ही घंटे में शांतिपुर गांव वो पहुंच गया। Satyajit leaned out of the door, his eyes look for looking for Uncle Srinath on the station platform, where many people stood crowded together, alert and apparently excited, and one of them holding aloft the national flag on the bamboo pole. Aloft यानी कि बहुत ऊपर कोई हवा में कोई चीज़, झंडा जब आप लेके खड़े हो। तो जैसे ही शांतिपुर पहुंचे, उसने ट्रेन के दरवाजे के बाहर झांक के देखा सत्यजीत ने, तो उस, वो ढूंढ रहा था अंकल श्रीनाथ को कि कहाँ पर है स्टेशन प्लेटफॉर्म में, लेकिन उसने देखा कि बहुत सारे लोग क्राउड करके यानी एक साथ भीड़ बना के खड़े हुए हैं और बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं, खुश हैं, खुश दिख रहे हैं। और उनमें से एक इंसान जो था वो हवा में इतना बड़ा हिंदुस्तान का जो नेशनल फ्लैग है वो एक बैम्बू के पोल यानी लकड़ी पे लेके फ्लैग लेके खड़ा हुआ है। A political celebrity on the train. Strange that Uncle Srinath, who had always feared politics, were leading the group. तो इतनी भीड़ देख के, नेशनल फ्लैग देख के सत्यजीत सोचता है क्या इस ट्रेन पे कोई पॉलिटिकल सेलिब्रिटी है, कोई नेता वेता है क्या जो इतना ये लोग भीड़ लेके खड़े हुए हैं। फिर उसने सोचा कितनी अजीब बात है कि जो मेरे अंकल श्रीनाथ हैं, जो हमेशा पॉलिटिक्स से यानी कि राजनीति से डरते थे, वही उस भीड़ का लीडर बन के, लीडिंग द ग्रुप यानी लीडर बन के खड़े हैं। Suddenly there was a rush of legs towards Satyajit as he stepped down. जैसे ही सत्यजीत ट्रेन से उतरा, पूरी भीड़ रश करके भीड़ बना के उसकी तरफ दौड़ी चली आई। The legs stopped and the booming chorus followed, स्वागतम, वेलकम। तो जैसे ही वो रुका वहां पे, आ, सब लोग आके रुके, तो सबने कोरस में, सबने साथ में चीखा और चिल्लाया और क्या बोला, स्वागत है आपका, वेलकम। तो बेसिकली ये सारी भीड़ भीड़ सब किसके लिए थी, सत्यजीत के लिए थी। A small girl with a awestruck face stepped with a jasmine garland in her hand. Satyajit stood in a daze of bewilderment as the girl rose on tiptoe to place the chain of flowers around his neck. Awestruck का मतलब क्या होता है, फिल्ड विथ ऑ, कि किसी छोटे बच्चे को देख के जो आपके लिए कोई चीज़ लेके उसको देख के आप कहते हैं ना, ओ कितना प्यारा है, तो that is an awestruck thing. Daze का मतलब क्या होता है, इन अ स्टेट ऑफ, इस कंडीशन में। और बेविल्डरमेंट का मतलब क्या होता है, कंफ्यूजन, कि जब आपको कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। तो इतनी भीड़ थी, फिर सत्यजीत की वेलकम में सब वहाँ आए थे और उसने देखा कि एक छोटी बच्ची बेचारी जो बहुत ऑ सी लग रही थी, प्यारी सी लग रही थी, वो आई और जैस्मिन के फूलों की एक माला लेकर आई अपने हाथ में। और सत्यजीत उसको बड़ी कंफ्यूजन में दिख रहा था कि अरे ये, ये मतलब क्या कर रही है ये लड़की। और फिर उसने अपने टोस पे, टिप टो यानी अपने पैरों के जो अंगूठे होते हैं उस पर ऐसे खड़े होकर उसको वो माला पहनाई उसके वेलकम में।
He bent mechanically to receive the offer, not knowingly knowing what it meant. तो वो बस ऐसे ही झुक गया उस बच्ची के सामने कि ठीक है मुझे माला पहनाओ, लेकिन उसको समझ ही नहीं आया कि मुझे क्यों माला पहना रही है और कितना मुझे रिस्पेक्ट क्यों दे रहे हैं। It was obviously a mistake, a very curious one. और ये जो सत्यजीत को ये रिस्पेक्ट मिल रही थी, जो वो खुद को माला पहनवा रहा था, ये हंड्रेड परसेंट एक गलती थी सत्यजीत की, और वो भी क्यूरियस थी, यानी सच्चे मतलब एक जानने की इच्छा थी उसके अंदर कि यार मैं कहीं गलती तो नहीं कर रहा हूँ, क्या गलती है, क्योंकि उन लोग गांव वालों को लग रहा था अभी आया है, बहुत पैसे वाला आदमी है, ये बीना की शादी में बहुत पैसे देगा, लेकिन अंदर ही अंदर ये बात तो सत्यजीत को पता है ना कि मैं तो ठन ठन गोपाल हूँ भाई, मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, मैं ख़त्म हो चुका हूँ, मेरे को तो फालतू की इतनी फुटेज और रिस्पेक्ट मिल रही है। Welcome, the voices rang again. Then the expectant hush. Uncle Srinath turned around the group. On the high cheekbones and grey stubble of his face was a clear coating of strong elation. Hush का मतलब क्या होता है? Making someone stop shouting. तो फिर से सबने चिल्लाया बहुत तेज तेज कि welcome, सब चिल्लाने लगे। तो साहब फिर फिर अंकल श्रीनाथ उस ग्रुप भीड़ की तरफ मुड़े और कहते हैं हश, यानी चुप हो जाओ सब थोड़ी देर के लिए। और अंकल श्रीनाथ के जो चीक बोन से वैसे चढ़े हुए थे, जो ग्रे स्टबल यानी सफ़ेद दाढ़ी थी हल्की हल्की उनके चेहरे पे, उससे क्लियरली वो इतना खुश हो रहे थे, इतना पता चल रहा था कि उनके चेहरे पे बहुत स्ट्रॉन्ग इलेशन है, यानी बहुत ग्रेट हैप्पीनेस है सत्यजीत को देख के। Friends and brothers, Bengal has been greatness in almost every field of action. I shall not belittle your knowledge by citing names. Belittle का मतलब क्या होता है? मिनिमाइज यानी कम करना। साइटिंग का मतलब क्या होता है? टू प्रेज समथिंग या सम पर्सन। जब आप किसी इंसान की तारीफ कर रहे हो, कोई बहुत ग्रेट इंसान की, उसी के सामने, तो साइटिंग। तो ये लाइन जो है ये अंकल श्रीनाथ बोलते हैं पूरी भीड़ से और बोलते हैं कि दोस्तों और भाइयों, जो बंगाल है, या बंगाल शांतिपुर एक बंगाल का ही विलेज है, तो जो बंगाल है उसने हर फील्ड में इस दुनिया में ग्रेटनेस यानी सक्सेस पाई है। और मैं आप लोग की ये नॉलेज कम बिल्कुल भी नहीं करूँगा कुछ फेमस नामों से जिन्होंने बंगाल के लिए हर फील्ड में कुछ ना कुछ किया है। It is only in trade and industry that Bengal has lagged behind sadly. The plums of business have gone to people from up country और फ्रॉम ओवरसीज। प्लम्स का मतलब क्या होता है? An excellent job position. Plums means जो एक एक्सेलेंट जॉब जॉब पोजीशन होती है वो। अप कंट्री यानी कि towards the interior of the country, यानी कि देश के बीचों बीच जो मध्य भारत है वो, बंगाल मध्य में नहीं, बंगाल इस तरफ है। ओवरसीज का मतलब क्या होता है? फॉरेन कंट्रीज, विदेशी, विदेशी देश, जो विदेश के लोग होते हैं वो। तो वो अंकल बोलते हैं कि बंगाल ने हर फील्ड में बहुत एक्सेलेंट किया है, लेकिन सिर्फ ट्रेड और इंडस्ट्री ही ऐसी फील्ड है जिसमें बंगाल लैग बिहाइंड है, यानी पीछे रह गया है। बहुत बुरी बात है ये। और जितनी भी गुड ग्रेट अच्छी अच्छी जॉब पोजीशंस है बिजनेस में, वो सब मध्य भारतीय लोगों को पास चली गई है या तो फिर फॉरेन कंट्री के लोगों ने वो जॉब पोजीशंस ले लिए। That is why our hearts grow big with pride at the sight of the son of Bengal, a son of our own Shantipur village, who has attained great success in that field. और फिर वो बोलते हैं इस वजह से ही हमारा जो दिल है वो बहुत बड़ा, हमारी छाती बहुत चौड़ी हो जाती है गर्व से जब हम हमारे ये बंगाल के बेटे को देखते हैं, हमारा खुद का शांतिपुर गांव का जो हमारा बेटा है सत्यजीत, जिसने कितनी सक्सेस, कितना सक्सेस पाई है अपनी इस फील्ड में। दैट फॉरबिडन फील्ड, फॉरबिडन यानी कि डिबार्ड, उस फील्ड को जो छूट गई थी हमसे, ट्रेड एंड इंडस्ट्री की फील्ड जो हमसे छूट गई थी, बैंकिंग इंडस्ट्री जो बंगाल से छूट गई थी, उसी फील्ड में हमारे शांतिपुर के बेटे ने कितना नाम रोशन किया है। And become the glory of the motherland, स्वागतम वेलकम। और जो हमारा मदरलैंड है, हमारी भारत, जो हमारी धरती है, बंगाल की धरती को उसने बहुत ग्लोरी यानी फेमस किया है, इसीलिए स्वागतम सत्यजीत, वेलकम. इस तरीके से अंकल श्रीनाथ ने एक स्पीच दी सत्यजीत के लिए publicly. Swagatam, the combined voices roared while the tricolour flag on the tall pole nodded approvingly. तो सबने भी फिर जोर से चिल्लाया स्वागतम, और ट्राई कलर यानी जो देश का झंडा था वो भी इस तरीके से वो लोग सब हिला रहे थे। When Satyajit slipped down from the ox cart at the door of a mud brick house, a knot of women waiting tensely with a brass water bowls rushed up and stood over his feet, scrambling for the privilege to wash his feet with cool water. Satyajit shrank back embarrassed. अब सत्यजीत ट्रेन से फाइनली ऑक्स कार्ट में यानी कि बैलगाड़ी में बैठ गया और उनके घर की तरफ गया। फिर फाइनली बैलगाड़ी घर पे आके रुकी। मड ब्रिक हाउस था उनका, यानी कि मिट्टी का छोटा सा घर था। वहाँ पे नॉट ऑफ वुमेन, यानी जैसे ही वो घर पहुंचा तो घर के दरवाजे पे उसने देखा बहुत औरतों की भीड़ लगी हुई है जो बहुत देर से हाथ में चांदी मतलब पीतल के जो वाटर बोल्स होते हैं यानी कि बर्तन लेके पानी लेके उसमें खड़ी हुई थी और बहुत देर से सत्यजीत का वेट कर रही थी। और जैसे ही सत्यजीत नीचे उतरा, scrambling for the privilege, scrambling यानी मूव इन हरिड वे, जल्दी जल्दी यानी एक दूसरे को धक्का मुक्की करके जल्दी जल्दी आने की कोशिश कर रही थी ताकि उनको किसी किसी एक लड़की को ये प्रिविलेज यानी स्पेशल बेनिफिट, एक एडवांटेज मिल जाए कि मैं धोऊंगी सत्यजीत के पैर। यानी गांव में होता है कि कोई मेहमान बाहर से आता है तो उसके मान सम्मान आदर में लोग बहुत ठंडे पानी से घर की औरतें उनका पैर खुद धोती हैं, पैर धोती हैं। तो उस उस बेनिफिट को पाने के लिए कि भाई पैर धोने का जो बेनिफिट है वो हमें मिले, लड़कियां औरतें जो आपस में धक्का मुक्की कर रही थी ताकि ठंडे पानी से मैं उनका पैर धो पाऊँ। और जैसे ही सत्यजीत ने देखा कि भाई औरतें आ रही हैं और एक आध कोई मेरे पैरों में गिर रही है भाई पैर धोने के लिए, वो बेचारा बहुत ज़्यादा एम्बेरस हो गया, श्रैंक हो गया ना, सिकुड़ के खड़े हो गया कि क्या हो गया भाई ये।
It's my Bina's privilege, cried Srinath, smiling. This is her day. Let Bina alone wash and wipe the reverend feet. All her life she will remember this honor befalling her on the auspicious day of her marriage. Reverend का मतलब क्या होता है? रिस्पेक्टेड, जिसकी बहुत रिस्पेक्ट करी जाए। ऑस्पिशियस डे यानी बहुत शुभ दिन। तो जैसे ही लड़कियां आ रही थी कि पैर धोने के लिए, फाइनली कौन झुक के पैर धोने लगा? बीना, वही लड़की जिसकी शादी थी। तो श्रीनाथ अंकल बोलते हैं अरे ये ये बेनिफिट, ये एडवांटेज तो मेरी बीना को मिला है, चलो बीना कोई अकेले पैर उनके धोने दो और वाइप यानी उनके पैर पोंछने दो और उनके रिस्पेक्टेड पैर धोने का मौका मिला है। और आज बीना की शादी के दिन उसको ये मौका मिला है और ये मौका वो अपनी पूरी ज़िंदगी याद करेगी कि इतने शुभ दिन पर, मेरी शादी के दिन पर मुझे इन रिस्पेक्टेड सत्यजीत अंकल के मुझे पैर धोने के मौका मिले। तो बीना को धोने दो भाई पैर। Satyajit looked at the girl who stepped forward, shy, slender, with large pensive eyes and graceful eyes. So this is the bride. He smiled at her and touched her hair in the gesture of blessing. तो जैसे ही सत्यजीत ने बीना को देखा, लड़की को देखा जो आई, शाय यानी शर्माती हुई आई, स्लेंडर थी वो काफ़ी यानी पतली सुंदर लड़की थी, विथ पेंसिव आईज, उसकी आंखें कैसी थी? पेंसिव यानी थॉटफुल, ऐसे लग रहा था आंखों में बहुत डीप थॉट्स भरे हुए हैं उसके, और बहुत प्यारा सा ग्रेसफुल फेस था। तो उसने फिर बोला ओ अच्छा ये है हमारी दुल्हन, अच्छा। फिर उसने उसके सर पे हाथ रख के उसे ब्लेसिंग दी कि चलो आशीर्वाद। I hope the groom is worthy for this girl, he said as she knelt down to unlace his shoes. तो जैसे ही बीना नीचे झुकी, उनके शूज़ की लेस उतार रही थी उनका पैर धोने के लिए, तो अंकल श्रीनाथ बोलते हैं मुझे उम्मीद है कि इतनी प्यारी बच्ची का जो ग्रूम है, जो उसका दूल्हा है, वो इसके लायक है। She slipped off his socks and poured cool water to freshen his feet, washing them with keen care. Keen यानी कि एक्सेलेंट केयर। तो उसने क्या किया बीना ने, उस उनके उनके शूज़ उतारे, सॉक्स उतारे और ठंडे पानी से उनके पैरों को फ्रेश कर रही थी, यानी धो रही थी अच्छे से, और बहुत केयर से, बहुत ध्यान और प्यार से आराम से कर रही थी। As her slim fing, uh, fingers went between his toes, he wiggled them for he felt ticklish. तो जैसी उसकी पतली उंगलियां जो थी उनके पैरों को धो रही थी, उनको गुदगुदी टिकलिंग लगी पैरों में। Presently he sat on a carpet in the inner veranda with a plateful of sweets and glass of whey, while Kamini, Damini and Suhashi sat near him on their haunches and waved palm fans with all their energy as though each passing minute had to be fully used before their hands were deprived of the privilege. तो अब पैर वैर धुल गए और प्रेजेंटली फाइनली वो अब घर के वरांडा में ज़मीन पर एक कारपेट बिछा के दिया उन्होंने और वहाँ पे आके आराम से बैठे हैं सत्यजीत, और उनके सामने मिठाइयों की बहुत भरी हुई प्लेट्स और वे का एक ग्लास है, वे यानी कि बटर मिल्क, मट्ठे का एक ग्लास पी रहे हैं छाछ का, और वो इंजॉय कर रहे हैं। और जो बाकी तीन बेटियां हैं अंकल श्रीनाथ की, कामिनी, दामिनी, सुहाशी, वो अपने हॉन्चेस पे यानी ओकड़ू बैठी हुई हैं, नीचे बैठी हुई हैं, किसके, अंकल नहीं सॉरी सत्यजीत के, और पाम लीफ से, ये जो पुराने ज़माने में ऐसे पंखे नहीं होते थे, ऐसे पंखे कर रही थी तीनों बेटियां सत्यजीत को अपनी पूरी एनर्जी से, यानी अपनी पूरी ताकत से, ताकि बिल्कुल भी गर्मी ना लगे सत्यजीत को। और हर एक मिनट जैसे जैसे पास हो रहा था वो तीनों बहनें ऐसे बिहेव कर रही थी जैसे कि बिल्कुल बिल्कुल एक हाथ से दूसरे हाथ में ट्रांसफ़र कर रही थी पंखा, लेकिन उनको ये बेनिफिट जो मिला हुआ है ये जो पंखा करने का सत्यजीत को, उससे डिप्राइव ना हो जाए वो लोग, यानी कम से कम डिसएडवांटेज ना हो जाए, ऐसा ना हो जाए कि कोई और आके उनसे पंखा ले ले और करने लगे। बिल्कुल अपनी पूरी एनर्जी से कर रही थी कि बस हम ही करेंगे। तो इस तरीके से वो लोग सत्यजीत को रिस्पेक्ट दे रही थी। Sweat broke out on their faces and they shifted their fans from right hand to left and again to the right. Their mother, who stood by, now spoke in a murmur, husky with emotion. तो पसीने से भर गई तीनों पहने बहनें, एक हाथ थक गया तो दूसरे हाथ में लेफ्ट हैंड में कर दिया, राइट सो फिर लेफ्ट, इस तरीके से कर रही थी, लेकिन पंखा बढ़िया तरीके से कर रही थी सत्यजीत को। फिर उनकी मदर, यानी यही बीना और तीन लड़कियों की जो मदर है, वो आई और धीरे धीरे बात करने लग गई हस्की तरीके से, इमोशन में आके सत्यजीत से। हस्की यानी deep and low pitched voice, यानी बहुत गहरी आवाज़ और बहुत धीमी आवाज़ से अब सत्यजीत से आके बात करने लगी। You have been more than a father to these girls than he, jerking her head at her invisible husband. तो कहती है कि आप तो एक पिता समान है मेरी इन बेटियों के लिए, जितना ज़्यादा ये मेरे हस्बैंड नहीं कर पाए मेरी बेटियों के लिए, आपने एज अ फादर मेरी बेटियों के लिए भाई बहुत किया है। But for the bigness of your heart they would still be maids under this room, shooting up in years and in height with no chance of having husband and home. तो कहते हैं कि वो कहती है कि आप ही की वजह से मेरी बाकी की तीनों बेटियों की शादी हुई है, आपका इतना बिगनेस ऑफ हार्ट यानी आपका दिल इतना बड़ा है, आपने इतना किया कि वो आज भी इस कमरे में मेड्स यानी बाइयों की तरह, दासियों की तरह आपके सामने बैठी रहेंगी और आपकी सेवा करेंगी। आपने इतना ज़्यादा कर लिया है मेरी बेटियों के लिए, और अगर आप ऐसा नहीं करते तो बस वो उनकी उम्र इतने सालों तक बढ़ती जाती, उनका कद बढ़ता जाता और वो उनका कोई पति नहीं होता, यानी अगर आप नहीं होते तो मेरी बेटियां कंवारी रह जाती बिल्कुल। She lifted her sari fringes to her eyes, wiping off the two grateful tears. और दो इतने मोटे मोटे आंसू उसकी माँ के आंखों से निकलने लगे। उसने अपने साड़ी का पल्लू उठाया और पोंछने लगी और थैंकफुल थी बहुत ज़्यादा सत्यजीत के लिए। So let's begin with part number 2. The meal over, Uncle Srinath, who had been shuttling between the inner veranda and the outer quarters, now stopped leaning over the guest. तो अब जो अंकल श्रीनाथ हैं उन्होंने मील खिला दी है सत्यजीत को, यानी खाना वाना खिलवा दिया, दिन का लंच वंच करा दिया। अब जो बार बार अंदर बाहर हो रहे थे, कभी वरांडा में जा रहे थे, कभी आउटर क्वार्टर्स में जा रहे थे, वो अब रुक गए और अब हमारे गेस्ट सत्यजीत के ऊपर ऐसे ही झाँक के यूँ खड़े हो गए हैं।
अब बोल रहे हैं वो, Beena has been given the old jewellery of her mother, he confided. Confided का मतलब क्या होता है? टेल अबाउट अ सीक्रेट, जब आप अपने किसी को कोई सीक्रेट बात बता रहे हो। तो उन्होंने धीरे से बताया सत्यजीत को कि बीना को ना अपनी मदर की पुरानी जो गोल्ड की ज्वेलरी है वो दे दी है हमने। So that part of dowry problem has been met. तो दहेज की जो गोल्ड की प्रॉब्लम थी वो तो ठीक है पूरी हो गई कि अपनी माँ की ज्वेलरी ले जा रही वो। Her three married sisters whom you have set before, before you and owe all their bliss and life to your benediction. फिर वो बोलते हैं कि जो बीना की बाकी की तीन बहनें हैं जो अभी आपके सामने यहाँ पे खड़ी हुई हैं, जो अपनी लाइफ का सारा ब्लिस, सारी खुशियाँ आपको ओ करती हैं, यानी कि आपको आपकी आभारी हैं, आप उनकी लाइफ में जो खुशियाँ आपकी वजह से हैं, आपके बेनेडिक्शन, आपकी ब्लेसिंग, आपके दिए गए पैसे की वजह से है। Had given her the marriage gifts she must have. तो उसकी बाकी की जो शादीशुदा बहनें हैं उसने बीना को दूसरे गिफ्ट्स दिए हैं जो शादी में ज़रूरत पड़ेगी, जैसे उसको साड़ी, उसके लिए जैकेट, शिमाइज। शिमाइज क्या होता है? लूज फिटिंग गारमेंट, इस तरीके का जो गारमेंट हो जाए जो शादी में ज़रूरत पड़ती है, ये सारी चीज़ें उसकी बहनों ने उसको दी है। Also brass utensils for her new household, और जो अपने नए घर में जाएगी तो वहाँ पे बर्तन भी देना पड़ता है, तो पीतल के कुछ बर्तन भी उसकी बहनों ने थोड़े बहुत उसको दे दिए। तो ये दिक्कत तो प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो गई है। Good good, Satyajit cried happily. तो सत्यजीत खुशी से बोलता है चलो बढ़िया है। He had rupees 200 in his purse and had wondered how much of it had to go into the marriage pool. Maybe rupees 100 or rather rupees 101, since a figure ending with 0 was not, was not propitious. तो propitious का मतलब क्या होता है? Giving good chance of success. तो सत्यजीत सोचता है कि मेरे पास इस वक्त पर्स में 200 रुपये पड़े हुए हैं, अब मैं कितना दूं उसकी शादी के लिफाफे में। तो उसने सोचा चलो 100 रुपये दे देता हूँ। फिर बोलता है नहीं नहीं 100 नहीं 101 रुपये देता हूँ, क्योंकि अगर कोई फिगर ज़ीरो से एंड होता है, आखिरी में ज़ीरो होता है, तो वो प्रपोशियस नहीं होता, यानी कि अगर आप 100 रुपये किसी को देते हो तो वो उनको सक्सेस नहीं देता, शुभ नहीं होता। तो चलो 101 रुपये का लिफाफा दे देता हूँ। उसने ऐसा सोचा कि अब तो उसको सब मिल गया है शादी में, सब बढ़िया। During the meal, he had been slowly adding to the figure, 10, 20, finally stopping at an additional 50. Now that Beena had got all she needed, he could just as well slice a goodly bit of, uh, of the amount. Let it be rupees 101. तो जब लंच खा रहा था सत्यजीत, तो उस वक्त उसके दिमाग में यही चल रहा था कि मैं कितने दूँ लिफाफे में। उसने पहले सोचा, उसने पहले सोचा 10 रुपीज़ दे देता हूँ, फिर सोचा 20 दे देता हूँ, फिर फाइनली उसने आखिरी में 50 रुपीज़ ऐड किए पूरे अमाउंट में और सोचा कि चलो ठीक है, अब जब जितनी जो ज़रूरत ही थी बीना की वो पूरी हो ही गई है, गिफ्ट्स गोल्ड वगैरह सब, तो मैं उसको 101 रुपये दे देता हूँ। The 50 rupees saved would buy a perambulator for his newborn son. तो उसने बोला जो 50 रुपये मेरे पास बचे हैं उससे मैं अपने अभी अभी अपने हुए बेटा, जो उसको बेटा हुआ है उसके लिए परैम्बुलेटर खरीद लूँगा, यानी कि एक प्रैम, इस तरीके की एक प्रैम होती है। तो बोला मैं उसके लिए वो खरीद लूँगा। अब आप बोलोगे 50 रुपये में प्रैम नहीं आती, तो ये उस ज़माने की स्टोरी जब नेहरू जी, अ, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर थे, तो तब 50 रुपये बहुत होते थे।
Your benediction is our blind man staff, Srinath went on. तो अब श्रीनाथ कहता है कि, कि हम, हम, हम आपका जो बेनेडिक्शन है, जो आपका, आपकी ब्लेसिंग है पैसे के तौर पे, ये तो हम अंधों के लिए एक समझो लकड़ी के समान है। Do I have to say more? He apparently decided that he had not, for he changed the topic abruptly. My house has become a place for pilgrimage. तो फिर उसने सोचा कि मैं क्या और बोलूँ उसके लिए, फिर उसने नहीं बोला और टॉपिक चेंज कर दिया और बोला कि आपके आने से मेरा घर तो एक पिलग्रिमेज बन गया, यानी एक तीर्थ स्थान बन गया है। You are the pride of the village, its strength. आप तो हमारे गांव की शान हो, ताकत हो हमारे गांव की आप। In you the people see their own inmost dream fulfilled. तो आपको देख के लोगों को ऐसा लगता है कि अगर हमारा कोई सपना है जो कभी पूरा नहीं हो सकता, आपको देख के लगता है कि वो हो जाएगा। Will you now show yourself for a minute to the devotees who are who sit waiting? तो डिवोटीज यानी कि फॉलोअर्स, डिवोटीज का हिंदी में मतलब होता है भक्त। तो आ, वो बोलते हैं, सत्यजीत को बोलता है अंकल कि भाई चलो अब एक आध मिनट के लिए थोड़ा बाहर चलोगे, आपके जो भक्त जन हैं, आपके जो डिवोटीज़ हैं, गांव से इतने सारे मिलने आए हैं लोग, वो बाहर वेट करें, तो थोड़ी देर के लिए आप उनसे मिल लो एक बार, आप खाना भोजन खा लिया है तो। तो Satyajit followed his host. Host यानी जिसके घर पे आप मेहमान बन के आए हो, तो अंकल श्रीनाथ चले, उसके पीछे पीछे सत्यजीत भी गया। His devotees were seated on a floor mat, talking animatedly, and at sight of him there was an instant hush. Animatedly का मतलब क्या होता है? एक्साइटेडली, इधर उधर ऐसे करके बात कर रहे थे। तो जैसे ही बाहर गए सत्यजीत, उसने देखा जो उसके भक्त जन थे, जो उसके गांव से मिलने वाले लोग आए थे, वो ज़मीन पे बैठे हुए और आपस में बात कर रहे हैं। जैसे ही सत्यजीत आया वहाँ पे एकदम हश, यानी सडनली एकदम शांति हो गई। Hands joined to the chest, Satyajit made a salutation to all. तो सत्यजीत ने ऐसे करके सबको नमस्कार किया इस तरीके से। He caught sight of the school master who had taught him as a boy and made a deep obeisance. तो उसने देखा कि उस भीड़ में वो स्कूल मास्टर भी बैठा है जिसने कभी बचपन में सत्यजीत को पढ़ाया था, और सत्यजीत ने उनको ओबेसेंस दिया, यानी कि ऐसे करके डीप रिस्पेक्ट दी कि भाई आप मेरे टीचर हो। Swelled with pride, the old man swept the floor mat group with a superior glance before he spoke. तो बिल्कुल उसका स्वेल हो गया, यानी कि प्राइड यानी गर्व से बहुत ज़्यादा वो फूल गया वो ओल्ड स्कूल मास्टर, और उसने जो फ्लोर मैट जहाँ बैठा था उसको स्वेप किया, यानी कि साफ किया, और सुपीरियर बन के, थोड़ा बड़ा स्कूल मास्टर बन के उसने बात करना स्टार्ट करी सत्यजीत से। Didn't I say, didn't I say a hundred and one times in those far off days that the light of genius blazed on the face of my young people? तो कहता है नहीं बोला था मैंने उन पुराने दिनों में कि ये जो जीनियस है इसकी रोशनी सब में फैलेगी।
That he stood apart from every other young pig. फिर उसने बोला कि सारे दूसरे यंग बच्चों को वो पिग बोल रहा है। तो कहता है और मैंने कहा नहीं था कि दूसरे पिग्स यानी दूसरे बच्चों से बिल्कुल अलग खड़ा होगा और एक दिन अपना एक अलग नाम बनाएगा। अब उसने वर्ड क्या यूज़ कर दिया, पिग, एकदम गलत वर्ड उसने यूज़ कर दिया, तो एकदम बोला अरे मैंने पिग बोल दिया। तो he broke short and yielded to a violent fit of coughing to cover up the slip. तो जो उसके मुंह से स्लिप ऑफ टंग हो गया है, गलती से उसके मुंह से ये पिग वाला गलत शब्द यूज़ हो गया है सत्यजीत के लिए, तो उसने सडनली बहुत ज़ोर ज़ोर से कॉफिंग यानी खांसना स्टार्ट कर दिया ताकि कवर अप कर ले और किसी का ध्यान नहीं जाए इस वर्ड पे। प्रेजेंटली ही रिज्यूम्ड, फिर उसने खांसने के बाद अपनी बात कंटिन्यू करी और बोला that he with the light of genius on his face was afar from the world where the other youngsters dwelt. Dwelt यानी कि लिव्ड। तो वो कहता है कि इस जीनियस के चेहरे पे इतना तेज, इतनी रोशनी थी, इतनी लाइट थी कि वो दूसरी दुनिया से बिल्कुल अलग खड़ा होता था। जहाँ पे दूसरे यंगस्टर्स रहते थे वो उसमें कभी नहीं होता था, अलग खड़ा रहता था। Why I predicted that he would be a high court जज। तो बोलता है नहीं, नहीं बोला था मैंने, तो सबके सामने ऐसा बोलता है मैंने नहीं बोला था तुम लोगों से कि एक दिन हाई कोर्ट का जज बनेगा Satyajit. Satyajit burst into a laugh. Alas, I am no high court जज। तो सत्यजीत हंसने लगे और बोलता है अरे भाई मैं कोई हाई कोर्ट का जज थोड़ी हूँ। Even more, much more counted the old man. तो जो ओल्ड स्कूल मास्टर था उसने बोला नहीं भाई तुम तो उससे भी ऊपर जाओगे देखना। His good memory rechecked back to the boy when to the boy with whom he had been on terms of a perpetual feud. Perpetual का मतलब होता है नेवर एंडिंग कंटिन्यूस, जो हमेशा चलती रहती है, और फ्यूड का मतलब होता है आर्ग्यूमेंट यानी कोई बहस। तो जो ओल्ड स्कूल मास्टर था उसकी मेमोरी पुराने दिनों पे जाती है और उसने बताया सबको कि मेरी तो तुमसे हमेशा कंटिन्यूसली एक बात पे आर्ग्यूमेंट बहस चलती रहती थी। Always bent on some kind of mischief, he did have an inventive mind that way. तो कि सत्यजीत तुम हमेशा कोई ना कोई मिस्चिफ यानी मस्ती करते थे बचपन में, लेकिन फिर भी तुम्हारा माइंड, तुम्हारा दिमाग बहुत इन्वेंटिव था, यानी नई चीज़ें तुम सोचते थे, तो पढ़ाई में तो तुम होशियार थे। Arithmetic was his bogey. Bogey का मतलब क्या होता है? A thing that causes fear, एक ऐसी चीज़ जिससे आपको बहुत डर लगता है। तो कहते हैं अरिथमेटिक यानी जो मैथ्स वैथ्स थी उससे तो तुमको इतना डर लगता था। How does he count all his pile of money, और अब तो तुम बैंक में काम करते हो तो इतने ढेरी पैसों की, इतने मनी को तुम इसको काउंट कैसे करते हो, तो मैथ्स तो तुम्हारा बहुत ज़्यादा डर लगता था तुमको। He owes a million if Srinath is to be believed. तो श्रीनाथ आ, बोलता है अगर तुम्हें यकीन ना हो तो ये तो मिलियंस है, मिलियनेयर है, मिलियनों का मालिक है। अब मिलियन, तो किसी ने भीड़ में बोला मिलियन, इसके पास मिलियन पैसे। And the old man hastened to add a brushful of color to the drab picture presented by the memory. Hastened का मतलब होता है क्विकली, जल्द से, और ड्रैब का मतलब क्या होता है डल। तो जो ये उसकी जो डल मैन इतनी, मतलब जो ये ओल्ड स्कूल मास्टर इतना डल स्पीच दे रहा था, उसमें समझो उसने जल्दी से ब्रशफुल ऑफ कलर यानी कि एक और एक्साइटिंग बैड बात ऐड करी जो उसकी मेमोरी में आई।
और क्या बात ऐड करी उसने, फिर वो बोलता है स्कूल मास्टर कि even in those far off days I could see two shadow forms about him, clear as if, uh, as life, Saraswati as he left, Lakshmi at his right. वो कहता है भाई जब वो छोटा था ना तो मिस-, मुझे इसके ऊपर हमेशा सरस्वती माता और लक्ष्मी माता की शैडो यानी परछाई इसके ऊपर दिखती थी। यानी ऐसा लगता था कि ये बैठा है, इसके लेफ्ट साइड में सरस्वती बैठी है और इसके राइट साइड में लक्ष्मी माँ का आशीर्वाद है यानी शैडो है। तो सरस्वती कौन थी? गॉडेस ऑफ नॉलेज यानी ज्ञान की माता, और लक्ष्मी कौन है? गॉडेस ऑफ वेल्थ यानी पैसों की लक्ष्मी यानी कि मनी की माता। यानी इसके ऊपर पढ़ाई का और पैसे दोनों का आशीर्वाद है, ऐसा उसके स्कूल मास्टर ने कहा। And I knew even that the twin goddesses of knowledge and wealth, though hating the sight of each other, had for once united stayed together, drawn by their common love. तो वो कहता है कि जो ये नॉलेज और जो वेल्थ की दोनों माता हैं सरस्वती और लक्ष्मी, ये एक दूसरे के सामने कभी नहीं आती यानी चिढ़ती हैं, लेकिन फिर भी वो एक समय के लिए एक साथ आई अपने कॉमन लव यानी अपने एक प्यारे बच्चे सत्यजीत को आशीर्वाद देने के लिए आई। He lifted joined palms to his forehead, offering salutation perhaps to the goddesses. और ये बोलते बोलते जो स्कूल मास्टर था उसने अपने हाथ ऐसे जोड़े सर पे ऐसे करके, सामने शायद लक्ष्मी माता और सरस्वती माता की मूर्ति पड़ी होगी भगवानों की, तो उसने उनको ऐसे करके बोलते हुए उनसे ऐसे आशीर्वाद लिया स्कूल मास्टर ने। Satyajit was determined to enjoy himself. He felt a twinge of regret that he had not thought of coming to Shantipur and basking in the people's homage when it was truly his due. Now he was an imposter. Twinge का मतलब क्या होता है? A sudden pain, एक छोटी सी दिल में तकलीफ। बास्किंग का मतलब क्या होता है? टू लाई, यानी झूठ बोलना। होमेज का मतलब क्या होता है? स्पेशल रिस्पेक्ट, क्योंकि एक स्पेशल तरीके की रिस्पेक्ट मिल रही थी सत्यजीत को। इम्पोस्टर का मतलब क्या होता है? एक फेक पर्सन, एक झूठा आदमी जो दिखावटी रूप में कुछ दिखा रहा है लेकिन असलियत उसकी कुछ और है। तो जो इतनी रिस्पेक्ट मिल रही थी सत्यजीत बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहा था, लेकिन कहीं ना कहीं उसके दिल में एक दर्द हो रहा था, रिग्रेट यानी खेद हो रहा था उसको कि अरे यार मैं तब शांतिपुर क्यों नहीं आया जब ट्रूली सच में मेरे पास मतलब इतना पैसा था, और आज तो, और आज तो मुझे इतनी रिस्पेक्ट मिल रही है क्योंकि मैं झूठ, झूठ बोला हुआ है, यानी कि उनको कुछ पता ही नहीं इन गाँव वालों को। मैं तब क्यों नहीं आया जब सच में मेरे पास इतना कुछ था तो मुझे वाकई अच्छा लगता। लेकिन अब, अब अगर कोई मुझसे पूछे तो मैं तो एक इम्पोस्टर हूँ, यानी कि मैं एक फेक पर्सन हूँ, उन लोगों को कुछ सच्चाई पता ही नहीं है। He impersonated the man he had been a few weeks before. तो वो ऐसा इंसान बनने की कोशिश कर रहा था इन लोगों के सामने जो वो कुछ हफ्ते पहले तक था, क्योंकि कुछ हफ्ते पहले तक वो अमीर आदमी था, उसके बाद तो उसका सब कुछ खत्म हो गया, तो आज उसके पास कुछ नहीं है।
He made an angry jerk of his hand about his face, waving off a sandfly and the regret. Sandfly क्या होता है? एक मक्खी होती है, इस तरीके की दिखती है। तो सडनली सत्यजीत के सामने एक मक्खी आई तो उसने ऐसे अपना हाथ ऐसे किया, तो समझो उसने मक्खी को तो हटाई ही हटाया और साथ में जो रिग्रेट, जो खेद उसके अंदर आ रहा था गुस्से में, उसने वो भी हटा दिया कि मैं कोई रिग्रेट नहीं कर रहा। Let him be happy for the day even with a false echo, let him be wrapped with a while in the lingering twilight splendour of departed glory. तो उसने सोचा कि चलो एटलीस्ट एक दिन के लिए सही मुझे इस झूठी इको, यानी जो जो झूठी गूंज रही है मेरी तारीफ़ों के पुल जो लोग बांध रहे हैं, वो एक दिन के लिए मुझे एटलीस्ट इंजॉय करने दो। लिंगरिंग का मतलब होता है रिमेनिंग, बचा कुचा। तो मैं जो इस बचे कुचे स्प्लेंडर ऑफ Twilight में हूँ, स्प्लेंडर मतलब लग्जरी, जो छोटी मोटी जो मुझे झूठी लग्जरी मिल रही है इस वक्त, उसमें मुझे रैप रहने दो एक दिन के लिए, यानी कि मुझे जकड़े रहने दो, मुझे अच्छा लग रहा है जो मुझे रिस्पेक्ट मिल रही है, क्योंकि अब जो मेरी ग्लोरी है, जो मेरी फेम है, वो डिपार्ट हो चुकी है, यानी जा चुकी है। Tomorrow he would be in the full fury of a stream tugged under water fighting for life. और कल का जो दिन होगा, जब शादी हो चुकी होगी, फिर से उसकी लाइफ वहीं आ जाएगी, तो वो स्ट्रीम यानी पानी में गुस्से में अपने आप, मतलब वो अपने आप को एक एग्जाम्पल दे रहा है कि मैं कल कल शादी होने के बाद से फिर से पानी में उतर आऊँगा, यानी फिर से फील्ड में उतर आऊँगा जहाँ मुझे बहुत मेहनत करनी है, स्ट्रगल करनी है, और टक्ड अंडर वाटर यानी अंडर वाटर भी मुझे काम करना होगा, यानी मुसीबतों के अंडर भी मुझे बहुत काम करना होगा अपनी लाइफ के लिए, कमाने के लिए और अपने लिए फाइट करना पड़ेगा। Today he would have his last breath of peace, freedom and content. लेकिन आज मुझे आखिरी बार सांस ले लेने दो पीस में, फ्रीडम में और अपने कंटेंट में, यानी अपने मुझे जो सेटिस्फैक्शन मिल रहा है उसमें। कल से मेहनत करूंगा लेकिन आज तो मैं जी लूँ अपनी ये life. Through the rest of the day he went round the village meeting the elders, sipping the proffered milk of green coconuts. अब मिल लिया इन सब लोगों से, फिर बाकी पूरे दिन इसने गांव में क्या किया, बाकी पूरा दिन वो गांव में इधर उधर घूमा, गांव के बड़े पूर्वज जो थे, एल्डर्स थे, उनसे जाके मिला और प्रोफर्ड मिल्क ग्रीन कोकोनट का वो सिप कर रहा था। अब ग्रीन कोकोनट क्या होता है, जैसे आपने नारियल पानी देखा है वो ग्रीन कोकोनट होता है, और इसके अंदर जो ड्राइड मिल्क, जिसके अंदर जो मलाई निकलती है, उसको प्रोफर्ड मिल्क बोलते हैं। तो पूरा दिन वो खा रहा था वो गाँव में। He visited his house occupied by a tenant, his house and the touched and he touched the walls possessively. This small house gave him a feeling of security which had not come to him even from the huge city mansion. तो फिर उसके बाद वो कहाँ गया, उस घर में गया जिसका पुश्तैनी घर था, जिसमें टेनेंट यानी किराएदार अभी रह रहे थे। उसने अपने घर की दीवारों को बहुत पोजेसिवली टच किया, कि ऐसे टच किया कि ये चीज़ मेरी है, क्योंकि वो उसी की थी। वो जो छोटा सा घर था गांव का, उसने एक सिक्योरिटी की फीलिंग दी सत्यजीत को कि हाँ चलो मेरे पास कुछ है। और ऐसी फीलिंग तो उसको अपने शहर में जो बड़ा महल मैंशन जैसा जो उसका घर था, कभी वैसी फीलिंग उसको वहाँ भी नहीं आई जो गांव के उस घर की दीवारों को उसको टच करके फील आया।
He spent an hour by the fish pond. फिर एक घंटा उसने जो उसका फिश पॉन्ड, ये फिश पॉन्ड भी उसका खुद का ही था, उसके पास उसने एक घंटा अपना बिताया। His pond, ये पॉन्ड भी उसी का था। And he sprinkled a palmful of its water on his head. उसका उसने मुट्ठी में थोड़ा इस तरीके से पानी लिया और अपने सर पे उसका पानी थोड़ा छिड़काया ताकि उसको थोड़ा अच्छा लगे। A good sized carp landed at the end of his hook. अब जब वो वहाँ बैठा था तो वहाँ फिशिंग कर रहा था और एक बड़ी साइज की कार्प, कार्प क्या होती है, एक तरीके की फिश होती है जो कि ऐसी दिखती है। तो एक बड़ी साइज की जो कार्प मछली थी वो उसके फिशिंग रॉड का जो हुक होता है उसमें आके अटक गई। When he came home with the catch, Uncle Srinath gazed at it raptly. One would have thought that he had never seen such fish. Raptly का मतलब क्या होता है? विथ एक्साइटमेंट, बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंटली, खुशी से। तो जैसे वो मछली को घर लेके आए तो अंकल श्रीनाथ ने देखा और बहुत एक्साइटमेंट से देखा और ऐसे देखा कि जैसे उसने ऐसी मछली पहले कभी देखी नहीं है। What gills! तो अंकल श्रीनाथ बोलते क्या गिल्स हैं। तो फिश के अंदर जो ऐसे कुछ ऐसे पार्ट्स होते हैं, जैसे इंसानों में सांस लेने का जो पार्ट होता है वो लंग्स होता है, तो फिशेस ब्रीद थ्रू गिल्स। तो फिशेस सांस किस पार्ट से लेती हैं? गिल्स। तो दिख रही होंगी उसको वो, तो कहता है क्या गिल्स हैं यार इसकी। He breathed in apparent ecstasy, यानी जॉयफुल एक्साइटमेंट की वाह, इस तरीके से उसने तारीफ करी उस फिश की। He patted the head of the fish with an affectionate hand. और अंकल श्रीनाथ ने फिश के हेड पे ऐसे पैट कर रहा था कि चलो बड़ी प्यारी मछली मिल गई है हमको अब। Bride and groom shall eat curried portions of this auspicious one when they break their marriage fast at midnight. तो आ, क्या बोलता है आ, सत्यजीत, सत्यजीत बोलता है कि जो हमारे दूल्हा और दुल्हन है जब रात के 12 बजे अपने शादी का व्रत खोलेंगे तो उस टाइम इसकी आ, इस, इस फिश का कड़ी खाएं, फिश कड़ी खाएंगे तो अच्छा रहेगा उनके लिए। That will bring them all the blessings that life can give. और इससे लाइफ में जो भी ब्लेसिंग्स है, जो आशीर्वाद है, इनको मिलेंगे। It was near twilight when the groom's party arrived in ox carts and palanquins. Conches blew welcome. और अब फाइनली Twilight हो गई है, यानी कि अब शाम का समय हो गया है और लड़के वाले फाइनली आ गए हैं अपने ऑक्स कार्ट्स में, यानी कि बैलगाड़ियों में आ गए लड़के वाले, और पैलनक्विन्स में आ गए। पैलनक्विन्स यानी कि पालकियों में बैठ के आए लड़के वाले। और जैसे ही वो लोग आए, कूंचेस ब्लू welcome, इन लड़की वालों ने ऐसे शंख बजाना स्टार्ट करे उनके welcome में, उनके आदर में, स्वागत में। Young women gathered at the dooryard and gave the shrill traditional greeting expressive of great joy, ululululu, when the bridal party was well settled. तो अब बंगालियों में क्या होता है, जब लड़के वाले और दूल्हा आता है तो जो लड़की वाले के साइड की जो लेडीज़ होती है वो उलुलुलु इस तरीके से कुछ साउंड निकालती है उनके welcome में। तो इस तरीके से जब जो यंग वुमेन थी लड़की वालों के, वो डोरयार्ड पे यानी घर के दरवाजे पे या घर के आंगन में खड़ी हुई और इस तरीके का साउंड निकाल के उन्होंने अपने ट्रेडिशनल स्टाइल में श्रिल यानी कि बहुत तेज़ आवाज़ में जो गले से निकलती है, उससे welcome किया लड़के वालों का। और जब ब्राइडल पार्टी, जब लड़की वाले भी फाइनली सेटल हो गए वहाँ पे, वो लोग क्या च्यू कर रहे थे? बीटल लीफ यानी पान के पत्ते खा रहे थे लड़की वाले, and waiting for the marriage hours as prescribed by the almanac. और वेट कर रहे थे कि मैरिज आवर्स यानी जब मुहूर्त होगा तो फाइनली शादी स्टार्ट होगी। और मुहूर्त किसने निकाला था? एल्मनैक में, यानी कि जो पंडित की, प्रीस्ट की जो हैंडबुक होती है उसमें से उन्होंने निकाला था। तो सब लोग वहाँ बैठे हुए थे और सही मुहूर्त का इंतजार कर रहे थे। Satyajit felt for his purse. Satyajit भी वहाँ बैठा था और उसने अपना पर्स ऐसे ढूंढा। Time now to part with one hundred and one rupees. तो उसने सोचा कि अब वो समय आ गया है कि मैं एक सौ एक रुपये निकाल के दे दूँ बीना को। Srinath, reading his thoughts, took him to the secluded darkness under a fig tree in the backyard. My begging bowl is ready, he announced happily. Secluded का मतलब क्या होता है? प्राइवेट, किसी प्राइवेट प्लेस पे। श्रीनाथ ने देखा कि भाई अरे ये तो पैसे ढूंढ रहा है हम मुझे देने के लिए, तो उसने उसके एक्शंस देख लिए कि श्रीनाथ यार कि जो सत्यजीत, श्रीनाथ ने देखा कि सत्यजीत पैसे देना चाहता तो उसने फटाफट उसको एक अंधेरी जगह, एक प्राइवेट जगह में उसको लेके गया, फिग ट्री पेड़ के नीचे ले गया और बोला कि भाई मैं अब बिल्कुल तैयार हूँ अपने भीख मांगने वाले कटोरे के साथ, यानी कि मुझे इसमें कुछ दे दो, मतलब वो कुछ अमाउंट मांगने वाला है अंकल श्रीनाथ सत्यजीत से। Yes yes, Satyajit nodded. Nodded यानी ऐसे सर हिलाया। सत्यजीत ने बोला हाँ हाँ बोलो। The cash dowry stands fixed only rupees two thousand and one. तो भाई जो गोल्ड था वो तो उसकी माँ से मिल गया था बीना को, तो अब जो कैश का दहेज देना था वो कितना बोल रहे हैं लड़के वाले, दो हज़ार रुपये और एक रुपये और, तो दो हज़ार एक रुपये मांग रहे हैं। अब ये दो हज़ार एक रुपये उस ज़माने में दो लाख के बराबर होते थे। What? Satyajit felt a hard blow in the pit of his stomach. तो सत्यजीत को ऐसा लगा कि उसके पेट में उसको हार्ट अटैक आ गया। That is all. Srinath कहता है हाँ हाँ बस इतना ही। Rupees two thousand and one. Satyajit कहता है दो हज़ार एक रुपये मांग रहे हैं वो लोग। Srinath smiled. Everything else is provided for, even the cost of the marriage feast. Only this last item awaits your benediction. तो सत्यजीत स्माइल, श्रीनाथ स्माइल करता है और कहता है हाँ बाकी सब तो हमने कर लिया है, गोल्ड सामान साड़ी वाड़ी जो उसको देनी थी वो सब हमने कर लिया, यहाँ तक कि मैरिज फीस्ट जो खाना लग रहा है उसका भी सब खर्चा हमने ल, ल, लगा लिया है, जो खाना लग रहा है शादी का। बस एक आखिरी आइटम जो है वो अब आपका वेट कर रहा है, आपके बेनेडिक्शन यानी आपके आशीर्वाद का वेट कर रहा है, जो कि है ये दो हज़ार एक रुपये।
Benediction, Srinath favourite word. अभी जो बेनेडिक्शन वर्ड है ये अंकल श्रीनाथ का फेवरेट फेवरेट वर्ड है। बेसिकली बेनेडिक्शन का मतलब होता है ब्लेसिंग, आशीर्वाद, लेकिन जब भी वो बेनेडिक्शन बोलते थे उनका मतलब होता था पैसों से कि भाई कुछ पैसों की मदद कर दो। Nothing abstract in its meaning, it could be interpreted only in the terms of money. तो एब्स्ट्रैक्ट मतलब कंसेप्चुअल, कंसेप्ट है बेनेडिक्शन का कि ब्लेसिंग, लेकिन उनका मतलब ये होता था इन टर्म्स ऑफ मनी कि भाई कुछ पैसे दे दो ब्लेसिंग के नाम पे। Satyajit felt a burning inside him. He had stretched his leg right into the snare of benediction unthinking. How could he be so very stupid? Snare का मतलब क्या होता है? ट्रैप, यानी जाल। तो सत्यजीत को ना अंदर ही अंदर ऐसे बर्निंग सेंसेशन फील हो रही थी, मतलब ना चाहते हुए भी, मतलब अनजाने में ही सत्यजीत ने ये बेनेडिक्शन यानी ब्लेसिंग के नाम पे जो जाल बिछाया गया था सत्यजीत के लिए, उसमें उसने अपना पैर डाल दिया था। और वो सोचा था कि वो इतना बेवकूफ़ कैसे हो सकता है, वो यहाँ पे आ गया बिना पैसों के, अब उसको पैसे मांग रहे हैं ये लोग 2001 रुपये, वो कहाँ से लाए, जबकि उसके जेब में सिर्फ 200 रुपये थे। Srinath broke the silence with a half laugh. अब बहुत शांति हो गई थी वहाँ पे दोनों के बीच में साइलेंस, तो श्रीनाथ ने ऐसे हंसते हुए साइलेंस तोड़ा और बोलता है, हाँ हाँ, this drop in the ocean of your fortune, it shames me to mention the petty figure. Petty यानी कि वेरी स्मॉल, छोटा सा अमाउंट। तो श्रीनाथ कहता है कि ये 2001 रुपये तो आपके समुद्र में से एक छोटी बूंद की तरह है बस, और मुझे तो शर्म आती है ये 2001 रुपये भी आपसे बोलते हुए, आपके लिए तो बहुत छोटी सी चीज़ है। Why didn't you write and tell me? The voice was harsh. तो इस बार बड़ी कड़क आवाज में सत्यजीत बोलता है, तुमने मुझे लेटर में लिख के क्यों नहीं बताया कि 2001 रुपये तुम्हें चाहिए? The half laugh repeated itself. फिर से वो हंसने लग गया सिचुएशन कवर अप करने के लिए श्रीनाथ। वो बोलता है, have I no sense, क्या मेरे पास दिमाग नहीं है? I am not such a big as I I look. Ass मतलब डोंकी, गधा। तो कहता है मैं जितना गधा दिखता हूँ मैं उतना हूँ नहीं, क्या मेरे पास दिमाग नहीं है क्या? What, mention money to a millionaire and such a pittance, a drop in the ocean. तो वो कहता है कि मैं इतने बड़े मिलियनर को ये लिख के भेजूँ कि मुझे 2001 रुपये चाहिए, और मतलब आपके लिए तो ये एक बड़े से समुद्र में से एक बूंद के बराबर है। पिटेंस यानी कि a very small amount of money, आपके लिए तो एक छोटी सी बात है, मामूली बात है बहुत, इसमें लिखने वाली क्या बात थी। A drop echoed Satyajit, his mouth dry. अब जैसे ही श्रीनाथ ने बोला कि आपके लिए एक बूंद के बराबर है, तो ये जो शब्द था ऐसे गूंज रहा था सत्यजीत की कानों में कि मतलब एक बूंद बोल रहे हैं 2001, मेरे पास जेब में 200 रुपए हैं, और उसका मुंह तो जैसे समझो सूख गया सत्यजीत का कि अब मैं क्या करूं। This was the moment for confession. अब सत्यजीत को लगा कि अब ये फाइनली मोमेंट आ गया है, वो टाइम आ गया है कि मैं कन्फेशन कर दूं, यानी कि मैं सच बता दूं कि मेरे पास कुछ नहीं है, मैं अब कोई वो अमीर आदमी नहीं रहा हूँ। He was even worse off than Srinath, यानी कि अब तो वो सिचुएशन हो गई है सत्यजीत की कि श्रीनाथ से भी गई बीती हालत हो गई है सत्यजीत की।
Hard struggle lay ahead for of him for bare survival. Bare यानी कि सिंपल, यानी सिंपल सर्वाइव करने के लिए भी, यानी नॉर्मल दाल रोटी खाने के लिए भी सत्यजीत के सामने बहुत स्ट्रगल है अब लाइफ में। श्रीनाथ वुड अंडरस्टैंड। तो उसने सोचा कि जब मैं बताऊंगा तो अंकल श्रीनाथ मेरी इस बात को समझेंगे भाई। Millionaire, rhapsody in the voice, plain worship on the face. तो जब वो कह रहा था अंकल श्रीनाथ कि तुम तो मिलियनर हो, तो उसकी वॉइस में एक रैप्सोडी थी, यानी कि एक हैप्पी इमोशन था कि अरे तुम तो भाई बहुत मिलियनर हो, इतने अमीर आदमी हो। और उसके चेहरे पे ऐसा लग रहा था कि वो वर्शिप कर रहा है, यानी भीख मांग रहा है सत्यजीत के सामने कि प्लीज़ पैसे दे दो मेरी बेटी की शादी के लिए। और devotee prayerful before his God, ऐसा लग रहा था कि एक भक्त अपने भगवान के सामने प्रेयर कर रहा है कि पैसे दे दो। We bask in your benediction, हम तुम्हारे ब्लेसिंग के भरोसे ही बैठे हैं। Our life spark itself is head held in your fist, you can destroy it just by closing your fingers tight. Words can not say what I feel. तो श्रीनाथ अंकल बोलते हैं कि आपकी मुट्ठी में हमारी ज़िंदगी बंद है, आप चाहें तो हमारी ज़िंदगी डिस्ट्रॉय यानी बर्बाद कर सकते हो अपनी मुट्ठियों को, अपनी फिंगर्स को, उंगलियों को टाइट बंद करके। अगर आप खोल दो और हमें पैसे दे दो तो हमारी बेटी की शादी हो जाएगी और हम लोग बढ़िया रहेंगे। और मैं, मेरे शब्द नहीं बता सकते कि मैं इस वक्त क्या फील कर रहा हूँ। तो ये सब अंकल बोलते हैं। Yes, the God has been a millionaire truly. तो वो कहता है कि सच में तुम तो हमारे भगवान हो और तुम तो मिलियनर हो भाई, इतने पैसे वाले हो। That was yesterday. तो ये जो लाइन है ये ऐसा अंकल नहीं बोलते हैं, ऐसा सत्यजीत सोचता है कि हाँ भगवान मिलियनेयर हैं, लेकिन ये सब बात पुरानी हो गई, यानी कल की हो गई, मैं कल तक अमीर था लेकिन अब मैं अमीर नहीं हूँ। टुडे, लेकिन आज, आज वो चीज़ अब नहीं रही। Confession stuck in his throat, clutched by his millionaire's dead hand. तो जो कन्फेशन, जो सच्चाई उसको बतानी थी सत्यजीत को, वो कहीं ना कहीं समझो उसके गले तक आ रही थी लेकिन मुंह से बाहर नहीं निकल रही थी, अटक जा रही थी उसके गले में, वो नहीं बता पा रहा था। क्लच्ड यानी होल्ड टाइटली, और जो मिलियनेयर के हाथ होते हैं, पैसे वाले आदमी के हाथ, समझो ये सच उसने ऐसे टाइटली पकड़ लिया था कि मैं तुम्हें नहीं बता सकता। Better give an excuse. He had come rushing in the midst of heavy work and had not thought of equipping himself with adequate cash. तो उसने सोचा सच नहीं बताता हूँ, एक एक्सक्यूज, एक बहाना दे देता हूँ, मैं बोल देता हूँ। मिड्स का मतलब क्या होता है, इन द मिडल ऑफ, बीच में। वो उसने सोचा कि मैं ये बहाना देता हूँ कि मैं तो बहुत जल्दी जल्दी में काम के बीच में बस आ गया हूँ और मैंने सोचा ही नहीं कि मैं इतना एडिक्वेट यानी सफिशिएंट अमाउंट ऑफ कैश या पैसे रखूँ, तो मैं ज़्यादा पैसे अपने साथ लाया ही नहीं हूँ। एक्यूपिंग का मतलब क्या होता है, प्रोवाइडिंग, कि मैं अपने आप को ज़्यादा पैसे अपने पास प्रोवाइड ही नहीं कर पाया हूँ, रख ही नहीं पाया हूँ। दैट वुड साउंड प्लॉजिबल. और उसने सोचा कि ये जब मैं बताऊंगा तो ये थोड़ा प्लॉजिबल सुनाई देगा, यानी कि बिलीवेबल, यानी श्रीनाथ अंकल इस चीज़ को बिलीव कर लेंगे मेरी इस एक्सक्यूज़ को। Later it wouldn't matter if Srinath discover the terrible truth later as he must. और बाद में अगर अंकल श्रीनाथ को मेरे बारे में ये भयानक सच पता भी चलता है कि मैं अब गरीब हो गया हूँ तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पर अभी फॉर द टाइम बीइंग के लिए तो मैं एक बहाना दे देता हूँ।
Something stronger than he spoke with his tongue. I had to catch the morning train. There was no time to go to the bank. तो उसने और भी एक कुछ स्ट्रॉन्ग चीज़ बिल्कुल बहुत मतलब मुश्किल से सत्यजीत ने ये चीज़ अंकल को बोली और बोली कि भाई मेरे को तो सुबह की ट्रेन पकड़नी थी भाई यहाँ विलेज आने के लिए, तो मेरे को बैंक जाने का टाइम ही नहीं मिला, तो मेरे पास पैसे नहीं है। Maybe someone in the village, the words cash a cheque were almost on his lips. तो उसने बोला देखो कोई विलेज में कोई दूसरा इंसान तुम्हें मिल जाए, कैश अ चेक यानी चेक दे दो तो तुम्हें कैश मिल जाएगा। ऐसे कुछ शब्द उसके लिप्स पर ऑलमोस्ट थे सत्यजीत के, पर उसने बोले नहीं। Someone in the village will advance a loan, तो उसने बोला कोई गांव में तुम्हें लोन दे देगा भाई, कोई ढूंढ लो, कोई ऐसा तुम्हें शायद मिल जाएगा कोई ना कोई। Uncle Srinath rushed out of the house, panic on his face. अब अंकल श्रीनाथ भगे घर से बाहर जल्दी, क्योंकि बारात बैठी हुई है भाई, और उनके चेहरे पे बहुत पैनिक, बहुत घबराहट थी। He had been under the impression that a millionaire always had his pocket stuffed with money. उनको हमेशा से ऐसा इंप्रेशन, ऐसा लगता था कि भाई कोई मिलियनेयर है, कोई बहुत पैसे वाला है, तो उसके जेबें हमेशा नोटों से और पैसों से भरी हुई रहेंगी। Satyajit return to the assembled guest. अब सत्यजीत क्या करे, जहाँ दूसरे सब मेहमान बैठे थे वो वहीं जाकर बैठ गया। Instantly the groom on his foot high satin draped platform, fat round cushioned on three sides of him, was forgotten. और सडनली देखा कि भाई ऊपर एक छोटा सा स्टेज टाइप का बना था, वहाँ पे एक चेयर रखी थी और तीन बड़े बड़े कुशन रखे हुए थे, और बीच में जो ग्रूम था, जो दूल्हा बैठा था वहाँ पे, वो अब फॉरगॉटन हो गया, यानी वहाँ से वो उठ के अभी थोड़ी देर शायद चला गया। साइलेंस, और हर जगह बहुत क्या हो गया, शांति हो गई कि भाई दूल्हा भी उठ के अब चला गया है। All eyes took their fill of the rich man. तो सारी आंखें, सारे मेहमान जो है इस रिच मैन सत्यजीत को देख रहे थे उम्मीद की नज़रों से कि भाई कुछ कर दो। A god on the pedestal of fortune. Pedestal का मतलब क्या होता है? A base on which a statue is placed. एक अगर कोई इमारत, सॉरी, अगर कोई मूर्ति रखी हुई है, उसका जो नीचे का बेस जो थोड़ा उठा हुआ रहता है उसको पेडिस्टल कहते हैं। तो कह रहे हैं ये किस्मत के पेडिस्टल पे जैसे ही कोई भगवान बैठा हुआ था, ऐसे सब उसको देख रहे थे। He too sat quiet, the tiredness within him, within him heavier than even before. वो भी चुपचाप बैठ गया और अंदर से जो वो थका हुआ था, डिप्रेशन, टेंशन आ रही थी उसको, वो और ज़्यादा बढ़ने लगी। The peace he had attained erstwhile was gone, was gone. Erstwhile का मतलब क्या होता है? समथिंग इन द पास्ट. तो जो थोड़ी देर पहले पास्ट में यानी सुबह और कल तक जो उसको थोड़ी बहुत पीस, थोड़ी बहुत शांति मिलती थी, यहाँ पर भी आके वो भी अब चली गई। He longed to see the face of his new born son. और अब उसकी इच्छा हो रही थी कि जो अभी अभी मेरा नया बच्चा हुआ है, मुझे बेटा हुआ है, मैं उसको देखूं जाके। The rich man son who would never ride in a perambulator. और सोच रहा था कि ये वो बच्चा है, वो अमीर आदमी का ये वो बच्चा है जो शायद कभी भी प्रैम में बैठ नहीं पाएगा क्योंकि उसके बाप के पास पैसे ही नहीं है।
Srinath return in half an hour, his face look angry. अब श्रीनाथ जो दौड़ते भगते हुए गया था वो आधे घंटे बाद लौटा और उसका चेहरा बहुत गुस्से से भरा हुआ था। Satyajit saw his beckoning hand, rose heavily to his feet and stepped outside away from the people. तो सत्यजीत ने देखा कि श्रीनाथ आया और बाहर से उसको बेकनिंग करके यानी इशारा करके बुला रहा है। जल्दी से वो उठा सत्यजीत और दूसरे मेहमानों से अलग हटके बाहर दो मिनट उससे बात करने गया। Only one person in Shantipur can produce so much cash at this late hour, said Srinath. Harish, the money lender. That shark refuses to make an advance though. तो श्रीनाथ अंकल बताते कि इस टेंशन के टाइम पे इतनी देर ने अब मैं इसको बोलने गया हूँ, इस टाइम पे पूरे गांव में सिर्फ एक ही इंसान है जो कैश दे सकता है और वो है हरीश, गांव का मनी लेंडर, यानी कि गांव का बड़ा ज़मींदार है। और ये ना कुछ मॉर्टगेज करके रखो, यानी कि अगर इसके पास कुछ सिक्योरिटी कुछ गिरवी रखो तो ये पैसे दे देगा। लेकिन वो शार्क, वो भी गाली बकते हैं श्रीनाथ अंकल हरीश को बोलते हैं, और वो भी शार्क, वो भी बेकार इंसान, एडवांस नहीं देना चाहता मुझे, वो मना कर रहा है मुझे पैसे देने से। The swift flood of relief, Harish does not trust me. और फिर वो बोलते हैं श्रीनाथ अंकल कि वो इसीलिए पैसे नहीं देना चाहता क्योंकि शायद हरीश मुझ पे विश्वास नहीं करता। Money lenders did have a sixth sense. There was no knowing when Harish would get would have got his money back, perhaps never. तो अंकल बोलते हैं कि जो ये मनी लेंडर्स होते हैं, जो गिरवी रखने के बाद कुछ पैसा देते हैं, इनके पास एक सिक्स सेंस होता है, यानी कॉमन सेंस होता है। ये इंसान को देख के समझ जाते हैं कि ये आदमी मुझे पैसे दे पाएगा कि नहीं दे पाएगा, या शायद कभी ही पैसे ना दे पाए। तो शायद मुझे देख के उसको लगता है कि मैं उसको शायद पैसे लौटा नहीं पाऊँ और इसीलिए वो मुझ पर ट्रस्ट नहीं करता। Preposterous not to trust the word and signature of a millionaire. Harish is of his senses. और is it malice? Preposterous का क्या मतलब होता है? रिडिक्यूलस, फूलिश, बेवकूफ। मैलिस का मतलब होता है the desire to harm someone, एक ऐसी इच्छा कि चलो इनको कोई मुसीबत में डाल दें। तो श्रीनाथ अंकल ने हरीश को बोला होगा शायद कि ठीक है, मैं कुछ गिरवी रखने के लिए तो मेरे पास है नहीं, लेकिन जो इतने बड़े शहर से हमारे आए हैं सत्यजीत, तुम उनका सिग्नेचर ले लो, यानी उनकी गारंटी ले लो कि हम मैं तुम्हें पैसे लौटाऊंगा। लेकिन उसने उसके लिए भी मना कर दिया। तो वो गुस्से में कहता है कि रिडिक्यूलस, हरीश पागल है, उसको एक मिलियनेयर तुम्हारे सिग्नेचर की भी ज़रूरत नहीं है, उसका दिमाग ख़राब हो गया है, या शायद वो मैलिस करना चाहता है, यानी हमारे साथ कुछ बुरा करना चाहता है, इसलिए पैसे नहीं दे रहा। द वॉइस कलेक्टेड एंगर, और उसकी आवाज़ में गुस्सा भरता जा रहा था श्रीनाथ के। I could drag him to you and make him grovel at your feet and rub his fat nose on the ground. Grovel का मतलब क्रॉल, रेंगते हुए।
तो श्रीनाथ कहता है कि उसने आपके सिग्नेचर के लिए मना कर दिया, अगर आप कहो तो मैं अभी उसको रेंगता हुआ यहाँ पे लेके आऊँ और उसके मोटे नाक को आपकी ज़मीन पे घिसवाऊँ, कि उसका नाक रगड़वाऊँ यहाँ पे आपके सामने हरीश का। Satyajit could be generous. No need, no need. Trust is out of date in these cynical times. The wonder of it, the leg was off the snare of benediction. तो सत्यजीत कहता है अरे नहीं भाई नहीं, मैं नहीं चाहता हूँ कि कोई मेरे सामने आके नाक रगड़े। तो और वो कहता है श्रीनाथ को कि वैसे भी सिनिकल टाइम्स में ट्रस्ट यानी विश्वास अब पुराना हो गया। सिनिकल यानी when people are concerned with only one self, जब लोगों को सिर्फ अपना ही समझ में आता है और अपना ही फ़ायदा देखते हैं। तो उसने बोला आज के ज़माने में कोई भी ट्रस्ट वस्ट के बेसिस पे नहीं चलता। और सत्यजीत सोचा कि चलो अब ये बेनेडिक्शन का जो स्नेयर है, जो ट्रैप है, अब इससे तो मैं कम से कम बाहर निकल गई, यानी अब मेरे को पैसे नहीं देने पड़ेंगे, चलो अच्छा है। Where will our India be if such things are tolerated? What is Nehru doing about it? Is there no need to tell him how things stand in the country? तो अब यहाँ पे नेहरू जी की बात हुई है, यानी ये वो ज़माना है जब पीएम हमारे नेहरू हुआ करते थे, मतलब स्टोरी उस ज़माने की है। तो सत्यजीत, अ, श्रीनाथ कहता है कि भाई हमारा इंडिया कहाँ है और ऐसी चीज़ें हम लोग क्यों टॉलरेट कर रहे हैं, बेटी की शादी में दहेज वहेज ये सब, क्या नेहरू को इस बारे में पता नहीं है? क्या कोई नहीं है जो उनको बताए नेहरू को कि हमारी कंट्री कहाँ स्टैंड कर रही है, क्या दशा है हमारी कंट्री की इस वक्त। Satyajit patted the excited man on the shoulder soothingly. अब सत्यजीत उसके पीठ कंधे पे करता है अरे चलो कोई बात नहीं। Srinath controlled himself with visible effort, और श्रीनाथ भी अपने गुस्से को कंट्रोल कर रहा था और ये चीज़ विजिबल थी, दिख रहा था कि वो बड़ी मुश्किल से अपने गुस्से को कंट्रोल कर रहा है। और उसका जो फेस है श्रीनाथ का बहुत सैड हो गया, दुखियारा बन गया। What is to be done, he moaned. और फिर वो बोलता है क्या करें भाई, क्या करें। The groom's father is a man of stone. तो श्रीनाथ बताता है कि जो दूल्हे का बाप है वो मैन ऑफ स्टोन है, मतलब बहुत ही कठोर इंसान है, क्रूअल मैन है। He will break off the marriage unless cash is paid to him before the ceremony starts. Who will ever marry Beena after such dishonor? तो वो कहता है कि भाई दूल्हे का बाप बहुत कठोर है, अगर उसको पैसे नहीं दिए हमने तो वो शादी तोड़ के चला जाएगा, और अगर ऐसा हुआ तो फिर इतने डिसऑनर के बाद, इतनी बीना का इतना अपमान हुआ सबके सामने, उसके बाद बीना से फिर कौन शादी करेगा मेरी बेटी से भाई। Satyajit wagged his head in befitting sympathy. Wagged यानी कि शेक्ड, अपना सर इस तरीके से हिलाना, और बी फिटिंग यानी कोई ऐसी चीज़ करना जो अप्रोप्रिएट यानी उस ओकेजन उस सिचुएशन पे बिल्कुल सही बैठ रही है। तो सत्यजीत बोलता है नहीं नहीं टेंशन मत लो, if only you had written to me just two words और three, anyway do not be worried. तो सत्यजीत बोलता है अरे तुम टेंशन क्यों ले रहे हो भाई, अगर तुम एक दो शब्द भी इस दो हज़ार रुपये के बारे में मुझे लेटर में लिख देते ना तो कोई दिक्कत ही नहीं आती, चलो कोई बात नहीं, अब टेंशन मत लो, you will find another suitable match, a better one में भी। तो वो कहता है चिंता मत करो, तुम्हें बीना के लिए कोई और बेहतर इंसान मिल जाएगा, हो सकता है इससे भी बेहतर अच्छा लड़का मिल जाएगा। Who can foresee the ways of destiny, foresee यानी कि प्रेडिक्ट, अपने डेस्टिनी अपनी किस्मत के बारे में कौन अनुमान लगा सकता है। हो सकता है बहुत अच्छा लड़का कोई दूसरा लड़का मिल जाए बीना को।
He felt for his purse in the second time. He ought to restore the 50 rupees he had cut. Let it be rupees 151, even if there would be no perambulator for his son. फिर उसने अपना पर्स ढूंढा सत्यजीत ने और सोचा कि जो पचास रुपए मैंने अपने बच्चे के प्रैम के लिए बचा के रखे थे, चलो वो भी मैं दे देता हूँ। एक सौ एक की जगह वन फिफ्टी वन, एक सौ इक्यावन रुपये मैं दे देता हूँ, भले चलो कोई बात नहीं मेरा बेटा प्रैम में नहीं घूमेगा, पर चलो इसको ये भी दे देता हूँ कि चलो कुछ काम आ जाए इसको ये पैसे। Srinath cleared his throat twice. It shames me to tell you the full story. फिर श्रीनाथ अंकल जो है थोड़े तेज चल रहे हैं और फिर अपना गला साफ करते हैं और कहते हैं <clears throat> मैं ना तुम्हें पूरी बात नहीं बता पाया सत्यजीत। सत्यजीत बोलते यस, क्या क्या बोल रहे हो, हाँ क्या बोल रहे हो। Harish is willing to pay, Harish मुझे पैसे देने के लिए तैयार है। What you have just said. तो सत्यजीत कहते हैं क्या, अब पर अभी अभी तो तुम कह रहे थे कि भाई वो नहीं देना चाहता ये सब। तो अंकल बोलते हैं he will pay against security, he want security, that evil eyed shark, your house and fish pond, the madness to think that house and pond have more weight than a millionaire signature. तो अब मेन बात पे आते हैं अंकल और वो कहते हैं नहीं, वो मुझे पैसे देने के लिए तैयार है अगर मैं उसको कोई सिक्योरिटी दूं, यानी अगर मैं उसके पास कुछ गिरवी रख दूं, और वो ईविल आइड यानी कि उसकी बुरी नज़र आपके गांव के घर और आपके फिश पॉन्ड के ऊपर है। और ये कितना पागलपन है, वो सोच भी कैसे सकता है कि आप अपना हाउस और अपना पॉन्ड गिरवी रख दोगे, और इस घर और इस पॉन्ड से ज़्यादा भारीपन और वेट तो आपके सिग्नेचर में आपका साइन हो गया, यानी कि बात हो गई। लेकिन नहीं, उसको तो आपका घर और फिश पॉन्ड चाहिए। सत्यजीत ट्रेम्बल्ड विद इन, और जैसी सत्यजीत ने ये बात सुनी वो अपने अंदर ही अंदर जैसे कांपने लग गया कि अब मुझे ये अपना घर और फिश पॉन्ड मांग रहा है ये मुझे उधर हरीश को देने के लिए। House and pond, he murmured to himself, उसने बोला घर और पॉन्ड ये मांग रहा है मुझसे। The only possessions that had not toppled into the deluge, they were all the all he could give it to his wife. Toppled मतलब ड्रॉप डाउन या फिर गिरना, और डीलज मतलब फ्लड, बाढ़। तो वो सोचता है कि पोजेशंस यानी कि ये घर और फिश पॉन्ड सिर्फ एकमात्र आखिरी ऐसी वो चीज़ें बची है मेरे पास जो मेरे ऊपर जो बाढ़ आ गया है डिस्ट्रक्शन का और बर्बादी का, उसमें नहीं गिरी है ये दो चीज़ें, यानी ये दो चीज़ें अब भी मेरे पास हैं और ये सिर्फ दो आखिरी चीज़ें जो मैं अपनी वाइफ को दे सकता हूँ और अपने बच्चे के लिए, इसके अलावा मेरे पास कुछ नहीं है। All the old values destroyed, where will our India be? Has Nehru no sense to understand this? What, a pond weighs more than a millionaire's word? A house is better security than a signature of his hand. Yet what else to be done? Palms folded together made supplication. What else to be done in the daughter's crisis?
सप्लीकेशन का मतलब क्या होता है? बेगिंग समथिंग हमली, किसी के सामने आप भीख मांग रहे हो, रिक्वेस्ट कर रहे हो कि प्लीज़। तो अब ये जो लाइंस हैं, ये सारी लाइंस कौन बोलते हैं? अंकल श्रीनाथ बोलते हैं और बोलते हैं कि भाई हमारा हिंदुस्तान कहाँ जा रहा है? क्या नेहरू इस चीज़, नेहरू के पास सेंस या फिर समझ नहीं है कि हमारे हिंदुस्तान की इस दशा को समझें, बेटी को दहेज देने की प्रथा को? क्या क्या मतलब मतलब वो बोलना चाह रहे हैं अंकल श्रीनाथ कि आपके सिग्नेचर से ज़्यादा अब हरीश को आपका पॉन्ड और आपका घर चाहिए, यानी आपके सिग्नेचर की कोई वैल्यू नहीं है। वो मुझसे ये सारी चीज़ें मांग रहा है, पर फिर भी वो हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट मांगता है और भीख मांगता है सत्यजीत के सामने कि पर मैं क्या करूं, मेरी बेटी की शादी है, प्लीज़ मुझे बचा लो, प्लीज़ कुछ कर दो, यानी कि ये दे दो, गिरवी रख दो अपना घर और अपना pond. Satyajit had a queer drugged look. Queer यानी कि स्ट्रेंज, अजीब सी। अब जब सत्यजीत को श्रीनाथ ने ये चीज़ बोली तो उसके अंदर बहुत अजीब सी ड्रग लुक आ गया, यानी कि ऐसा लग रहा था कि सत्यजीत नशे में चला गया है और अब वो क्या करे, यानी घर और पॉन्ड मांग लिया है उससे भाई। And the dead voice of the millionaire came from his throat, let the money lender pay on those terms. और फिर मरी हुई आवाज में सत्यजीत ने बोला कि ठीक है, जैसा मनी लेंडर हरीश कह रहा है वैसा कर दो, यानी कि सत्यजीत इज रेडी, वो अपना घर और अपना फिश पॉन्ड सिक्योरिटी पे यानी दांव पे लगाने के लिए दे रहा है। The insult, what about the insult? Srinath wrathful hand cleaved the air. Wrathful का मतलब एंग्री, गुस्से में, और क्लीव्ड का मतलब क्या होता है? स्प्रेड एंड डिवाइड, यानी इस तरीके से। तो ये सत्य श्रीनाथ अंकल बोलते हैं। और इंसल्ट यानी उस मतलब इंसल्ट का क्या होगा, यानी वो इंसल्ट जो हरीश आपकी कर रहा है, यानी उसको आपका सिग्नेचर नहीं चाहिए, आपका घर और पॉन्ड चाहिए। उस, आ, उसने जो आपकी इतनी इंसल्ट करी, इतना अपमान किया, उसका क्या? और गुस्से में इस तरीके से बोलता है uncle Srinath. When the thing is done I will make the shark rub his fat nose on the ground at your feet. तो कहता है when the thing is done, यानी जैसे ही मेरी बेटे की देखना अगर शादी हो जाएगी ना, मैं उसके मोटा नाक पकड़ के उसको यहाँ पे घसीटता हुआ लाऊंगा और बोलूंगा कि अपनी नाक रगड़ सत्यजीत के सामने। I will do that, मैं वो करूंगा, बी श्योर, ध्यान रखना मैं हंड्रेड परसेंट ऐसा करूंगा। You will also see the whole village spit at the shark, थू, और तुम देखोगे कि पूरा गांव उस शार्क, उस बेकार हरीश के ऊपर थू कर रहा है, यानी थूक रहा है। The deed was signed, the house was gay with marriage music. Deed यानी कि जो एग्रीमेंट था, यानी घर और फिश पॉन्ड था, फाइनली वो मॉर्टगेज कर दिया, यानी कि गिरवी रख दिया सत्यजीत ने। और अब जो पूरा घर था, शादी वाला घर था, वो गे था मैरिज म्यूजिक से, यानी कि अब फाइनली शादी हो रही थी, पैसे मिल गए उनको और पूरा घर खुशी से बहुत हैप्पी हो गया। Satyajit walked off to the deep dark under the fig tree all by himself. और सत्यजीत फिग ट्री यानी कि एक पेड़ के नीचे अकेले अंधेरे में जाके खड़ा हो गया अकेले, क्योंकि अब उसके पास कुछ भी नहीं है, nothing.
What now? He said under the breath, and a dim smile pinched the corners of his lips as he stuck between them the cork of a cigarette, the last one in the tin, and lifted a lit match with slow, tremulous deliberation. Tremulous का मतलब क्या होता है? शेकिंग, कांपना। डेलिबरेशन का मतलब क्या होता है? डीप थिंकिंग, जब आप बहुत गहरी सोच में चले जाते हो। जब वो खड़ा हुआ अकेले जाके पेड़ के नीचे तो वो सोचता है व्हाट नाउ, अब क्या करूं मैं, अब तो जो घर और फिश पॉन्ड था वो भी मैंने दे दिया, अब मैं अपनी बीवी बच्चों को भी कुछ नहीं दे सकता। एक डिम स्माइल उसके चेहरे पे आई कि क्या हो गया मेरे साथ ऐसा। और फिर उसने अपनी जो आखिरी सिगरेट टिन में जो डब्बे में बची थी वो उसने जो उस वक्त नहीं पी थी वो अब उसने निकाली और उसको जलाया और स्मोक करने लग गया। और उसके हाथ कहीं ना कहीं कांप रहे थे कि क्या हो रहा है, मतलब उसको उसके उसके, उसके दिमाग में कहीं कोई होश नहीं था, कोई डीप थिंकिंग में चला गया वो और कुछ थॉट्स जैसे आ रहे थे और फिर उड़ रहे थे उसके माइंड से। तो उसको उसके पास अब जो एक आखिरी सिगरेट बची थी वो भी उसने जलाई और ख़त्म कर दी और अब उसके पास कुछ नहीं है। Bhattacharya is a story about Satyajit, an honest hard working man. अभी जो चैप्टर है, जो स्टोरी है जिसका नाम है glory at Twilight, इसके ऑथर कौन है? भवानी भट्टाचार्य। तो ये जो स्टोरी इन्होंने लिखी है वो सत्यजीत नाम के एक आदमी के बारे में लिखी है जो अराउंड फोर्टी ईयर्स का है। वो काफ़ी ऑनेस्ट है, सच्चा है और हार्ड वर्किंग मैन है, काफ़ी मेहनती आदमी है जो एक बैंक में काम करता है। Born in a humble village home, self educated, struggle had been his life breath. तो शुरुआत कहाँ से होती है कि वो कहाँ पैदा हुआ है? एक गांव के एक छोटे से घर में पैदा होता है और सेल्फ एडुकेटेड है, यानी उसने बहुत मेहनत करके खुद को एडुकेट किया है, यानी कि शिक्षित किया है। Struggle had been his life breath, यानी पूरी ज़िंदगी उसने स्ट्रगल, मेहनत और मेहनत और मशक्क़त ही करी है पूरी ज़िंदगी। He is leading a prosperous cheerful life, he is happy with his wife and newborn child. और गांव से बहुत मेहनत करके उसने पढ़ाई लिखाई करके कैसे भी शहर में आया और बैंक में एक क्लर्क की नौकरी उसको मिली। और अभी वो अपनी बहुत प्रॉस्परस यानी बढ़िया पैसे वाली ज़िंदगी जी रहा है, उसको पैसे हैं, चीयरफुल लाइफ जी रहा है, यानी हैप्पी खुशहाल ज़िंदगी जी रहा है अपनी बीवी के साथ और अपना न्यू बॉर्न चाइल्ड, यानी अभी अभी उसको पहला बेटा हुआ है। उसने अपनी लाइफ में बहुत लेट शादी शादी करी थी, फोर्टी ईयर्स के आसपास, तो उसको अब जाके पहला बेटा हुआ है, तो वो खुश है अपने बीवी बच्चे के साथ। He has risen in life from ground to success, but finds himself broken of his wealth, status and peace of mind at one stroke of destiny. तो कह रहे हैं कि उसने अपनी ज़िंदगी में उठा है, यानी राइज हुआ है ग्राउंड से, यानी ज़मीन से उठा है, गांव से बिल्कुल ज़मीन से मेहनत करके सक्सेस तक पहुंचा। लेकिन अब इस पॉइंट ऑफ टाइम पे अपने आप को टूटा हुआ पा रहा है वेल्थ के कॉन्टेक्स्ट में, यानी पैसे अब बिल्कुल ख़त्म हो गए उसके पास, स्टेटस, हाई स्टेटस अब ख़त्म हो गया उसका, पीस ऑफ माइंड यानी दिमाग का सुकून, शांति, ये सब खत्म हो गया सिर्फ एक स्ट्रोक ऑफ डेस्टिनी पे, यानी किस्मत के सिर्फ एक झोंके की वजह से। तो ऐसा क्या हुआ इसके साथ जो इसका पैसा वैसा, लाइफ की खुशी, सुकून, पीस सब खत्म हो गया?
तो क्या हुआ, इसने गांव से बहुत मेहनत करी, शहर आया, बैंक में जॉब मिली एक क्लर्क के तौर पे। उसके बाद इसका प्रमोशन हुआ एक एमडी के तौर पे, यानी मैनेजिंग डायरेक्टर बन गया। और सडनली इसके बैंक में एक डाउनफॉल आया, यानी बैंक को कोई फेलियर हो गया और बैंक कोलैप्स हो गया, यानी गिर गया, जिसकी वजह से इसका जॉब, इसका घर, गाड़ी, बंगला सब चले गया। तो after his economic downfall he goes to the village to attend a marriage of daughter of uncle Srinath, a neighbour at a village where uncle demanded rupees 2000 so that he could give dowry to his daughter's marriage, unknowingly that he his business was at downfall. तो क्या होता है कि अब उसका इकोनॉमिक डाउनफॉल हो गया था, यानी कि अब उसका बस सब बर्बाद हो गया, ख़त्म हो गया था। तो शहर इसको खा रहा था, घुटन हो रही थी इसको शहर में। इसकी बीवी अपने पेरेंट्स के घर दिल्ली में थी, तो उसको तो इस बारे में पता ही नहीं था कि इसका रातों रात जॉब चली गई। तो इसका सब कुछ चला गया। फिर इसने, इसके पास ना एक लेटर आया इसके गांव से। गांव में इसके एक अंकल रहते थे जिसका नाम था अंकल श्रीनाथ। उन्होंने लेटर में लिखा था कि भाई मेरी पांचवी बेटी जिसका नाम है बीना, उसका, उसकी शादी है, तो प्लीज़ तुम आओ और अपना बेनेडिक्शन दो, यानी ब्लेसिंग दो। अब अंकल श्रीनाथ ब्लेसिंग वर्ड तो यूज़ कर रहे हैं, यानी आशीर्वाद शब्द यूज़ कर रहे हैं, लेकिन उनके लिए आशीर्वाद का मतलब होता है पैसे, क्योंकि पहले भी अंकल की कई सारी बेटियों की शादी थी हुई थी जिसमें बहुत पैसे दिए थे सत्यजीत ने, और वो लोग आज बहुत खुश है अपनी लाइफ में। अब अंकल श्रीनाथ को तो यही लग रहा है कि भाई अब मेरी बीना की शादी है बेटी की, इसमें भी आएगा पैसे देगा, लेकिन they are unknowingly, unknowingly that his business was at downfall. उनको पता ही नहीं कि अब इसका बिजनेस डाउनफॉल है, यानी ख़त्म है, इसके पास अब कुछ भी नहीं बचा। तो क्या होता है कि जब ये वहाँ जाता है मैरिज अटेंड करने, तो वहाँ पे आ, उसके अंकल ना शादी में 2000 रुपये मांग लेते हैं उससे वहाँ पे। अब ये उस टाइम की स्टोरी है जब नेहरू जी प्राइम मिनिस्टर थे, तो उस ज़माने में 2000 रुपये 2 लाख के बराबर थे, एक बहुत बड़ा अमाउंट होता था। तो अंकल ने बोला कि भाई लड़के वाले शादी में 2000 रुपये कैश मांग रहे हैं, प्लीज़ तुम अब मुझे बेनेडिक्शन यानी ब्लेसिंग दे दो, यानी पैसे दे दो। पर इसके पास तो पैसे ही नहीं थे, इसके पास तो जेब में सिर्फ 200 रुपये थे, जिसमें से इसने डिसाइड किया था कि मैं 101 रुपये लिफाफे में दे दूंगा और 50 रुपये का मैं प्रैम यानी बच्चों की प्रैम वाली जो गाड़ी होती है वो खरीदूंगा अपने न्यू बॉर्न बेबी के लिए। लेकिन अब ये कैसे बताए कि भाई मेरे पास 2000 रुपये तो नहीं, मेरे पास सिर्फ 200 रुपये हैं, अपनी सच्चाई नहीं बता पा रहा था भाई। तो भाई बहुत डिफिकल्ट सिचुएशन में आ गया Satyajit. But when uncle Srinath did not get any money, Satyajit went to Harish the money lender, where the mortgages, where he mortgages the only property left with him, his house in village and a fish pond, which was the only thing he could give to his wife and newly born child.
अब शहर में तो घर, गाड़ी, बंगला इनका सब बिक गया था सत्यजीत का। अब गांव में सत्यजीत के पास उसका पुश्तैनी एंसेस्ट्रल घर था एक छोटा सा, और एक फिश पॉन्ड था। सिर्फ यही दो चीज़ें बची थी अब सत्यजीत के पास जो वो अपनी बीवी और अपने बच्चे को दे सकता था। लेकिन अब दिक्कत आ गई है बीना की शादी में, लड़के वालों ने दो हज़ार रुपये मांग लिए। दो हज़ार रुपये श्रीनाथ अंकल ने सत्यजीत से मांगे जो उसके पास थे नहीं। सत्यजीत ने बहाना दे दिया, अरे मैं तो शादी के लिए जल्दी जल्दी में सुबह की ट्रेन पकड़ी और मैं बैंक जाना ही भूल गया, मैं पैसे निकालना ही भूल गया, तो मेरे पास कैश नहीं है, तुम गांव में किसी और से पूछ लो। तो अंकल श्रीनाथ भागे दौड़े किसके पास जाते हैं, हरीश के पास, जो कि गांव का मनी लेंडर है। यानी कि अगर आप उसके पास कुछ सिक्योरिटी में कुछ गिरवी रख दो, मॉर्टगेज कर दो, तो वो आपको पैसे दे देगा। वो गए, भागे दौड़े गए उसके पास। तो हरीश ने बोला मैं तुम पे विश्वास नहीं कर सकता भाई, तुम मुझे पैसे दोगे कि नहीं, तो तुम मुझे कुछ सिक्योरिटी में रखो। तो वो कहता है भाई मेरे पास सिक्योरिटी में तो कुछ नहीं है। तो हरीश कहता है ठीक है, जो सत्यजीत आया है शहर से, उसका एक घर और एक पॉन्ड है, फिश पॉन्ड है गाँव में, वो तुम मॉर्टगेज कर दो, वो तुम गिरवी रख दो, तो मैं तुम्हें पैसे दे सकता हूँ तुम्हारी बेटी की शादी के लिए। अब अंकल श्रीनाथ बड़े रिक्वेस्ट करते हुए, रोते हुए, हाथ जोड़ते हुए आते हैं सत्यजीत के सामने और कहते हैं कि भाई ऐसा बोल रहा है वो, अब मैं क्या करूं भाई। तो फाइनली हरी, सत्यजीत जो है वो कहता है ठीक है वैसा ही करो जैसा हरीश तुम्हें कह रहा है और अपनी बेटी की शादी कराओ, मैं रख देता हूँ अपना घर और फिश पॉन्ड गिरवी तुम्हारे बेटी की शादी के लिए। और फाइनली उसके पास सब कुछ खत्म हो जाता है। अब सत्यजीत के पास एंड में ये दो चीज़ें भी नहीं बचती अपने बीवी और बच्चे के लिए भी। The story shows how Satyajit gives away even his last property left to help his uncle. तो स्टोरी में पता चलता है कि कैसे सत्यजीत ने हेल्प करने के लिए अपनी आखिरी बची हुई प्रॉपर्टी भी अपने अंकल को दे दी। अभी जो अंकल है, ये जो चाचा है, ये कोई उसके सगे चाचा भी नहीं थे, उसके नेबर यानी उसके पड़ोसी थे, इनके साथ इसका कोई ब्लड रिलेशन भी नहीं था, फिर भी इसने मदद करी। The title is well justified as Satyajit is able to taste the glory even after his economic downfall. तो टाइटल बहुत अच्छे से जस्टिफाइड किया गया है क्योंकि सत्यजीत ने अपने डाउनफॉल के बाद यानी सब कुछ खत्म हो जाने के बाद भी ग्लोरी टेस्ट करी। ग्लोरी यानी कि फेम एंड रिस्पेक्ट, यानी कि लोग अभी भी इसकी रिस्पेक्ट कर रहे हैं और वो अभी भी फेमस है पूरे गांव में। अब गांव वालों को तो पता नहीं था ना कि इसका सब कुछ खत्म हो गया और इसने बताया भी नहीं था। गांव वालों को तो लगा ये आ रहा है भाई, बहुत पैसे वाला आदमी आ रहा है शहर से, बीना की शादी में पैसे देगा, तो जब ही आए तो इनके लिए बहुत स्वागत सत्कार, बिल्कुल बीना ने खुद इनके पैर धोए पानी से, मतलब इतना इस लेवल का रिस्पेक्ट दिया। तो फिर भी मतलब उसका सब कुछ ख़त्म हो गया था, फिर भी उसने बहुत रिस्पेक्ट और बहुत फेम गेन करी इन गांव वालों से जब इसके पास कुछ भी नहीं था। हालांकि गांव वालों को कुछ नहीं पता था कि इसके पास अब कुछ नहीं है, ये ख़त्म हो चुका है। So this was all about our summary and now let's begin with some important question and answers. अब जो क्वेश्चन नंबर वन है आपका वो है give reasons for the following, यानी आपके पास बहुत सारी सिचुएशंस दी हुई हैं, और वो बोल रहे हैं कि इन ये सिचुएशंस क्यों थी, उसके आप हमें रीज़न दीजिए, यानी वजह दीजिए। तो पार्ट्स में है आपका question number one. A A part, Satyajit attending the village wedding. Satyajit ये गांव की वेडिंग, जो बीना की वेडिंग थी, वो क्यों अटेंड करी उसने, आपको रीजन देना है। तो आंसर है Satyajit was attending the village wedding just to maintain his dignity among the villagers, as in earlier days he was not having that much wealth and name in the market, but with the passage of time he got so much of fame and respect from the people. तो सत्यजीत ने सिर्फ शादी अटेंड करने इसलिए गया था क्योंकि वो अपनी डिग्निटी, अपनी रिस्पेक्ट विलेजर्स के सामने मेंटेन करना चाहता था। क्योंकि पुराने ज़माने में जब सत्यजीत एक स्ट्रगलर था, उसके पास कुछ भी नहीं था, तो गांव वाले उसको एक ऑर्डिनरी आदमी समझते थे, कोई ध्यान भी नहीं देता था। लेकिन जैसे ही इसके पास पैसा आ गया, सब इसको ध्यान देने लग गए, इसके ऊपर इसको एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंस देने लग गए। तो इसके पास जब वेल्थ यानी पैसा वैसा आया, मार्केट में नाम आ गया, तो पैसेज ऑफ टाइम, जैसे जैसे समय बीता, इसको बहुत ज़्यादा फेम फेम मिली, यानी फेमस हुआ ये बहुत ज़्यादा, और रिस्पेक्ट मिली लोगों से। तो इसको पता था मैं गांव जाऊंगा तो मुझे रिस्पेक्ट मिलेगी, इस वजह से वो शादी अटेंड करने गया था। Next, Satyajit recollection of the forger when he was on the train. अब फॉर्जरर क्या है? फॉर्जरर वो इंसान होता है जो बैंक के चेक पे नकली साइन करके बैंक वालों से पैसे निकलवाने आया होता है, यानी एक तरीके का इसने ये कोई क्रिमिनल होता है फॉर्जरर। अब सत्यजीत बैंक में पहले क्लर्क था, फिर मैनेजिंग डायरेक्टर बन गया। तो उसका ये प्रमोशन कैसे हुआ? जब वो एक क्लर्क था तो एक आदमी उसके पास आया बैंक पे, बैंक चेक पे साइन करके कि भाई मुझे दो हज़ार रुपये दे दो, और सत्यजीत ने उसको पकड़ लिया कि ये झूठा साइन है और पुलिस में उसको बंद करवा दिया। सत्यजीत चाहता तो उसको बचा लेता, क्योंकि उसकी बीवी को टीबी की बीमारी थी और उसके पास पैसे नहीं थे, तो इस वजह से उसने ये गलत काम किया था। तो सत्यजीत ने उसको बचाया नहीं। सत्यजीत ने सोचा कि इसको मैं पकड़वा लेता हूँ तो मेरा प्रमोशन हो जाएगा, मैं मैनेजिंग डायरेक्टर बन जाऊंगा। लेकिन सत्यजीत जब शहर से ट्रेन वापस अपने गांव जा रहा था शादी अटेंड करने, जब उसके पास कुछ भी नहीं था, तो वो बैठे बैठे वो सारी चीज़ें रिकलेक्ट कर रहा था। रिकलेक्शन यानी याद कर रहा था कि कैसे मैंने उस फॉर्जरर को पकड़वाया था और मैं क्लर्क से मैनेजिंग डायरेक्टर बना। शायद मैंने उस वक्त उसके साथ गलत कर दिया, इसलिए मेरी किस्मत का पहिया उल्टा घूमा और मेरे पास भी आज कुछ नहीं है। मैं भी आज उसी पॉइंट पे आके खड़ा हो गया हूँ जहाँ से मैंने शुरुआत करी थी। तो ये सब चीज़ें क्यों याद करता है सत्यजीत, आपको उसका रीज़न देना है। तो आंसर है, he was looking at the time when he started as a clerk and then a manager. तो उसको वो सब पूरा टाइम याद आ रहा था जब उसने क्लर्क की तरह बैंक में शुरुआत करी थी और बाद में मैनेजर की पोस्ट पे आ गया था। एंड now nothing, और अब प्रेजेंट टाइम में जब वो ट्रेन में बैठा उसके पास कुछ नहीं था, सब बिक गया।
This was pretending like a circle which brought him back. तो ये कुछ सर्कल उस समय के उस पहिए की तरह था जो उसको वापस वहीं ले आया जहाँ से उसने अपनी स्ट्रगल, मेहनत शुरू करी थी। These all lessons of life had taught him that if anyone got success too early, then failure will also come too early. तो उसको लाइफ का एक लेसन मिला कि अगर किसी को बहुत जल्दी लाइफ में सक्सेस मिलती है तो फेलियर भी मिलेगी, क्योंकि जिस स्पीड से सक्सेस आपके पास आती है उसकी डबल स्पीड से फेलियर भी आती है। If anyone got success by chance or with, with help of others, then that he will have to pay in the form of in, in the other form, but definitely will lead to failure. अगर लाइफ में आपको सक्सेस बाय चांस मिल गई है, लक के थ्रू मिल गई है, या किसी और की मदद की वजह से आपको कोई लाइफ में सक्सेस मिल गई है, तो आपको सक्सेस के लिए पे करना पड़ेगा किसी ना किसी फॉर्म में, किसी ना किसी तरीके से, बट डेफिनेटली आपको फेलियर ज़रूर होगा, क्योंकि आपने किसी के कंधे पे चढ़ के आपको सक्सेस मिली है, तो उस आदमी को नीचे गिरा के आप ऊपर उठे तो आपको फेलियर आज नहीं तो कल मिलनी ही है। तो ये सारी चीज़ें सत्यजीत को याद आ रही थी। Next, Srinath and his family members eager expectation of Satyajit arrival. तो जो अंकल श्रीनाथ थे गांव में, वो और जो उनके फैमिली मेंबर्स की एक्सपेक्टेशन थी, उम्मीदें थी, बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन थी, वो सत्यजीत के आने से थी। तो वो क्यों इतनी ज़्यादा एक्सपेक्टेशन कर रहे थे श्रीनाथ अंकल और उनकी फैमिली वाले सत्यजीत से? तो आंसर है, Satyajit was living a life full of success and achieved a lot, which increased his value and respect in the eyes of villagers. अब सत्यजीत तो अपनी लाइफ बहुत सक्सेसफुली जी रहा था, बहुत पैसे वाला हो गया था और उसने अपनी लाइफ में बहुत कुछ अचीव कर लिया था। इस वजह से सत्यजीत की वैल्यू बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गई, बढ़ गई, और गांव वालों की आंखों में सत्यजीत के लिए रिस्पेक्ट और सम्मान बढ़ गया। Also in the marriage of Beena he was ready to help Srinath. और बीना की शादी में, जो कि अंकल श्रीनाथ की बेटी थी, वो अंकल श्रीनाथ की मदद करने के लिए तैयार थे कि भाई चलो मैं तुम्हारी मदद कर देता हूँ दहेज देने के लिए। So the expectations of Srinath and his family members was right. तो जो श्रीनाथ और उनके फैमिली मेम्बर्स की उम्मीदें, एक्सपेक्टेशन थी सत्यजीत से, वो बिल्कुल सही थी, क्योंकि वो कहीं ना कहीं उससे एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये हमारी बेटी का दहेज देने में, पैसों वैसों में कुछ मदद करेगा। इस वजह से उसको कुछ एक्स्ट्रा ओवर सम्मान, आदर, सत्कार दे रहे थे। Next, Satyajit feeling that he was an impostor. Impostor का मतलब क्या होता है? फेक पर्सन, यानी ढोंगी इंसान, यानी जो ढोंग कर रहा है लोगों के सामने और अपनी असली सच्चाई नहीं बता रहा है। तो सत्यजीत को गांव आने के बाद ऐसी फीलिंग आने लगी कि मैं एक इम्पोस्टर हो गया हूँ, यानी मैं तो फेक इंसान हूँ, मैं असलियत में जो हूँ वो इनको पता ही नहीं है, यानी असलियत में मैं एक भिखारी हूँ, मेरे पास कुछ नहीं है, दो सौ रुपये हैं जेब में बस, और इन लोगों को लग रहा है कि मैं मिलियनेयर हूँ, उस वजह से ये लोग मेरी इतनी रिस्पेक्ट कर रहे हैं और मैं इस रिस्पेक्ट को एंजॉय करूँ कि चलो बढ़िया मेरी रिस्पेक्ट करते रहो, तो मैं तो फेक हुआ ना।
So the answer is, the story depicts the two-sided man in Satyajit's character. At one side he was too happy with glory by the treatment he was getting, but on the other side he was conscious of doing the wrong thing and did not remember the people who helped him to promote him from a clerk to the manager. तो स्टोरी में सत्यजीत को टू साइडेड मैन दिखाया गया है, यानी दो चेहरे दिखाए हैं सत्यजीत के। पहला जो साइड है उसका, उसमें वो बहुत ज़्यादा खुश है उस ग्लोरी या उस फेम, उस रिस्पेक्ट से जो ट्रीटमेंट उसको गांव वाले दे रहे थे, उससे वो बहुत खुश हो रहा था। यानी उसको पता है मेरे पास कुछ नहीं और जो मुझे रिस्पेक्ट मिल रही है मैं उसके लिए बहुत खुश हूँ। और उसका जो दूसरा साइड है उसमें उसका जो कॉन्शियस था, जो उसकी अंतरात्मा थी, वो उसको बार बार ये कह रही थी कि तुम गलत कर रहे हो, तुम उन लोगों को याद ही नहीं कर रहे हो जिन लोगों ने तुम्हें हेल्प करी है प्रमोट होने में, यानी क्लर्क से मैनेजर बनने में जिन्होंने तुम्हारे प्रमोशन में मदद करी है। तो सत्यजीत सच में कुछ था नहीं, पैसे खत्म हो गए थे, लेकिन फिर भी ढोंग कर रहा था इन लोग के सामने, मतलब जानबूझ के ढोंग नहीं कर रहा था, उससे हो गया बस, वो अपनी सच्चाई बता नहीं पाया। जानबूझ के उसने इन लोगों के सामने फेक नहीं बना ना, इन लोगों से सत्यजीत ने कोई एहसान लिया, बल्कि अपना घर और अपना फिश पॉन्ड गिरवी रख दिया उसने बीना की शादी के लिए। He has also regret of attending marriage of as Srinath has expected that Satyajit was a high profile man and can help him in terms of money. But at that time he was going through losses. तो उसको एक चीज़ का और रिग्रेट हो रहा था सत्यजीत को, यानी खेद हो रहा था कि मैंने क्यों पता नहीं शादी अटेंड कर ली श्रीनाथ की बेटी की, क्योंकि श्रीनाथ को लग रहा था कि मैं बहुत हाई प्रोफाइल मैन हूँ और मैं उसकी मदद कर लूँगा, कुछ पैसे दे दूंगा उसकी बेटी की शादी के दहेज के लिए। पर उस टाइम एक्चुअली श्रीनाथ तो लॉसेस से गुजर रहा था, सब खत्म हो गया था उसके पास, which he could not reveal to public. और ये बात सत्यजीत पब्लिक यानी लोगों के सामने रिवील यानी बता भी नहीं पा रहा था, because he did not want the respect to respect because he did not want the respect to discontinue, क्योंकि वो नहीं चाहता था कि रिस्पेक्ट डिसकंटिन्यू ना हो, जो सम्मान वगैरह मुझे मिल रहा है वो कंटिन्यू होना बंद ना हो, मुझे मिलता रहे, अगर बता दूंगा तो ये लोग मेरी थोड़ी इतनी रिस्पेक्ट करेंगे। इस वजह से उसको लगा कि मैं एक इम्पोस्टर हूँ, यानी एक फेक इंसान हूँ। Question number 2, describe the cycle of events in Satyajit's life that brought him back to where he began. तो सत्यजीत की लाइफ का वो साइकिल ऑफ इवेंट्स, वो पूरा चक्रा बताइए जिसमें जहां से उसने शुरुआत करी थी अपनी लाइफ में स्ट्रगल करना, वो आखिर में उस पॉइंट पर ही आ गया, जहां से उसने शुरुआत करी थी वो वहीं आ गया। तो पूरा स्ट्रगल बताइए।
So the life of Satyajit had experienced many changes. Satyajit की लाइफ ने में उसने बहुत से चेंजेस, बदलाव को एक्सपीरियंस किया है। He was not a rich person initially, but working as a clerk in the bank and got promoted to the very high post of manager in the bank. तो शुरुआत में यानी इनिशियली वो कोई बहुत अमीर आदमी नहीं था, लेकिन उसने मेहनत करी, शहर गया, तो वो एक बैंक में उसको एक क्लर्क की नौकरी मिली और फिर बाद में उसका प्रमोशन हुआ एक बहुत हाई पोस्ट पे, जो कि मैनेजर की पोस्ट होती है बैंक में। All this success was gained by him suddenly and this increased his respect in the surrounding and became a turning point in his life. तो ये क्लर्क से मैनेजिंग डायरेक्टर की जो ये प्रमोशन थी वो उसको सडनली अचानक से एक दिन लाइफ में प्रमोशन मिल गया, जिससे लोगों की नज़रों में उसकी रिस्पेक्ट बढ़ गई, आसपास लोग उसकी रिस्पेक्ट करने लगे और ये एक तरीके का टर्निंग पॉइंट था उसकी लाइफ का। But after reaching to great success there came a downfall in the bank in which he worked. Finally जब उसको सक्सेस मिल गई, एक दिन बैंक को डाउनफॉल आया, यानी बैंक कोलैप्स हो गई, बैंक को बहुत लॉसेज हो गए, तो बैंक बंद ही हो गई जिसमें वो काम करता था, जिस वजह से उसकी जॉब चली गई, उसके सारे एसेट्स यानी उसका घर, उसकी दो कार, गाड़ी, बंगला सब बिक गए, यानी सब चला गया। Thus destiny took him to the point from where he began his struggle. और इस वजह से डेस्टिनी यानी जो भाग्य है उसको वहीं उसी पॉइंट पे ले आया जहाँ से उसने अपनी स्ट्रगल गांव से शुरू करी और वो वहीं वापस गांव पहुंच गया। So this was a circle of his life. So children, here we come to the end of this session. I hope आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ आया होगा, समरी, क्वेश्चन आंसर आ गए होंगे। आप चाहें तो यूट्यूब पर भी हमारे वीडियोस देख सकते हैं, वहाँ ना मिले तो गूगल पे जाइए, हमारी वेबसाइट Magnet Brains dot com, and जैसे ही आप जाएंगे वहाँ पे इस तरीके का एक पेज आएगा, वहाँ पे अलग से Woven Words का एक ऑप्शन गिवन है, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो लिस्ट ऑफ वीडियोस आपके सामने आ जाएंगी and for example syllabus overview देखना है, इस पर क्लिक करो एंड मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। And do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक।